नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल के ऊपर। मेरा नाम है संदीप। आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। Very good morning to all of you. आज के इस सेशन में हम बात करेंगे दोस्तों BUILDING CONSTRUCTION की। सभी को नमस्कार, सभी को good morning. Very good morning to all of you. आज का जो हमारा टॉपिक है वो न केवल Civil Engineering का एक जेनरिक टॉपिक जो हमें पता होना चाहिए, एक Civil Engineering के एस्पेक्ट से अगर बात करें हम तो आपको पता होना चाहिए एक बिल्डिंग के क्या COMPONENTS होते हैं, क्या उसके पार्ट्स होते हैं। साथ ही साथ में एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको पता होना चाहिए कि अगर आप बिल्डिंग की बात करेंगे, उसके COMPONENTS की बात करेंगे तो क्या-क्या सवाल एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं, इन सब के ऊपर हम डिस्कशन करने वाले हैं। सभी को नमस्कार, सभी को गुड मॉर्निंग। जल्दी से शुरू करते हैं दोस्तों हमारा टॉपिक। जैसा कि आप सभी को पता है कि व्हाट इज बिल्डिंग। बिल्डिंग की अगर हम बात करें तो बिल्डिंग एक ऐसा स्ट्रक्चर है। अगर स्ट्रक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो इट इज कंप्राइज्ड ऑफ, सबसे नीचे इसके फाउंडेशन होगी, फाउंडेशन के बाद आप इसका सुपर स्ट्रक्चर देखना शुरू करेंगे। सुपर स्ट्रक्चर के अंदर वॉल्स आ जाएंगे, कॉलम्स आ जाएंगे, बीम्स आ जाएंगे, स्लैब्स आ जाएंगी एंड मल्टीपल फ्लोर्स होंगे इसके अंदर, टेरेस होगी इसके अंदर, पैरापेट वॉल होगी, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। तो स्ट्रक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इस प्रकार से। यूजेस के अकॉर्डिंग हम अलग-अलग टाइप के बिल्डिंग्स जो हैं वो पढ़ते ही हैं। सीधा चलेंगे काम की बात के ऊपर। ये जेनरिक कॉलेज वाली कहानियाँ, पेज भरने वाली कहानियाँ जो है, इनसे कोई खास मतलब हमें है नहीं, हमें एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है। अगर आपको एनबीसी पढ़ना हो, नेशनल बिल्डिंग कोड पढ़ना हो 2016 का, तो वो आप डाउनलोड कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको बिल्डिंग्स के बारे में जितनी भी जानकारियाँ, क्या होना चाहिए एक बिल्डिंग के अंदर, स्पेसिफिकेशंस हर पर्टिकुलर चीज़ से रिलेटेड, किचन से रिलेटेड, वॉशरूम से रिलेटेड, कॉमन एरिया से रिलेटेड, स्टेयर से रिलेटेड, जो भी अगर आपको जानकारी चाहिए कि इसके क्या डायमेंशन होने चाहिए या क्या स्पेसिफिकेशन होने चाहिए, सारी जानकारी आपको नेशनल बिल्डिंग कोड जो है, इसके दो वॉल्यूम है, इनके अंदर आपको पूरी मिल जाएगी। ऑब्वियसली बात है कि क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा है इसकी, तो जब भी रेफरेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब बहुत बड़े-बड़े कोड्स हैं, रेफरेंस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपको पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हैं, जब आपको कोई जानकारी चाहिए होगी उस हिसाब से। अगर हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो बिल्डिंग्स के टाइप्स आपसे अगर पूछे तो कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। असेंबली बिल्डिंग्स होंगी हमारे पास, business buildings, educational, hazardous buildings, industrial, institutional, recreational, residential होगी, स्टोरेज वाली होंगी हमारे पास, ट्रांसपोर्टेशन होगी, वर्क सॉरी वर्शिप वाली होंगी। तो अगर इनमें हम बात करें असेंबली बिल्डिंग्स, तो जो भी आप ऐसी बिल्डिंग्स जो गेट टुगेदर के लिए आप यूज़ करते हैं, एग्जीबिशंस हो गए, म्यूजियम्स हो गए, जिम, रेस्टोरेंट एटसेट्रा, ये सब असेंबली बिल्डिंग्स में आ जाता है। बिजनेस बिल्डिंग जहाँ पर बिजनेस के ट्रांजैक्शंस होंगे, एजुकेशनल पढ़ाई लिखाई शिक्षा की बातें होंगी जहाँ पर, हजार्डस बिल्डिंग ऐसे बिल्डिंग्स जो कि टॉक्सिक रिएक्टिव, इग्निशिएबल, कोरोजिव ऐसे मटेरियल प्रोड्यूस करती है तो उनको हम बोल देंगे कि वो कौन सी बिल्डिंग्स हैं, हजार्डस बिल्डिंग्स हैं, या फिर एक्सप्लोजिव जहां पर बनते हो। हेल्थ बिल्डिंग, इंडस्ट्रियल बिल्डिंग्स, ये नाम ही खुद बता रहे हैं आपको। रिक्रिएशनल बिल्डिंग्स जहां पर भी कोई रिक्रिएशन एक्टिविटीज़, कोई गेम्स आप ऐसा कुछ खेल रहे हैं। फिर उसके बाद स्टोरेज, जो वेयर हाउसेज हो गए आपके, गोडाउन्स हो गए, ट्रांसपोर्टेशन बिल्डिंग्स और वर्शिप वाले बिल्डिंग्स, जैसे कि आप टेम्पल जाते हैं तो ये क्या है, एक वर्शिप वाली बिल्डिंग है। सभी को नमस्कार, सभी को गुड मॉर्निंग। चलिए उसके बाद एक एक करके कुछ और टर्म्स देख लेते हैं। रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स, जो भी बंगलोज, फ्लैट्स, हाउसेज, डॉर्मिटोरीज, ये सब होते हैं, ये रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स जहां पर लोग रहेंगे। एजुकेशनल के अंदर स्कूल आ जाएंगे, कॉलेज आ जाएंगे, लाइब्रेरीज आ जाएंगी। इंस्टीट्यूशनल के अंदर ओल्ड एज होम्स आ जाएंगे, जेल्स, प्रिजन, मेंटल हॉस्पिटल, ये सब ओल्ड एज बिल्डिंग्स के अंदर सॉरी ये सब इंस्टीट्यूशनल के अंदर आ जाएंगे आपकी। असेंबली बिल्डिंग के अंदर एग्जीबिशन वाली बिल्डिंग्स, म्यूजियम्स वाली, जिम, रेस्टोरेंट, असेंबली बिल्डिंग्स के अंदर आ जाएंगे। बिजनेस बिल्डिंग्स, जो भी बैंक्स हैं, ऑफिसेज हैं, शॉप्स हैं, जहां पर बिजनेस होंगे वो बिजनेस बिल्डिंग्स कहलाएंगी। मर्सेंटाइल, जहां पर सामान बेचा जाता है, गुड्स जो है वो डिस्प्ले किए जाते हैं और सोल्ड किए जाते हैं। इंडस्ट्रियल बिल्डिंग्स जैसे कि फैक्ट्रीज हो गई, वर्कशॉप्स हो गए। स्टोरेज वाली जो बिल्डिंग्स हमारे पास होती हैं, गोडाउन्स, वेयर हाउसेज, इनकी बात हमने ऑलरेडी कर ली। और कोल्ड स्टोरेजेस हो सकते हैं, गैराजेस हो सकते हैं, एटसेट्रा। नेक्स्ट बात करें अगर हम तो हमारे पास आता है हजार्डस बिल्डिंग्स। ऐसी बिल्डिंग्स जहां पर या तो कोई मटेरियल जो कि टॉक्सिक, रिएक्टिव, ज्वलनशील हो या फिर कोरोजिव हो, वो सब वहां पर स्टोर किया जाता हो, मैन्युफैक्चर किया जाता हो, कहीं पर भी अगर वो प्रेजेंट है ऐसा मटेरियल तो उसको हम बोलते हैं हजार्डस बिल्डिंग। अब किसी बिल्डिंग के स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो वो स्ट्रक्चर तीन प्रकार से बताया जा सकता है कि उस बिल्डिंग का स्ट्रक्चर कैसा है। पहला लोड बियरिंग स्ट्रक्चर, कि वो एक्चुअल में लोड बियर कर रहा है। दूसरा फ्रेम स्ट्रक्चर हो सकता है। तीसरा इनका कॉम्बिनेशन हो सकता है। लोड बियरिंग स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो जैसे हमारे घर हम बनाते हैं, एक फ्लोर दो फ्लोर तक का जो घर बनता है उसके अंदर हम क्या करते हैं, ब्रिक से ही कंस्ट्रक्शन कर देते हैं, दीवारों से ही हम जो दीवार है उन्हीं के ऊपर स्लैब कास्ट कर दी जाती है। तो लोड बियरिंग वॉल्स होती हैं यहाँ पर, लोड बियरिंग वॉल्स के ऊपर स्लैब्स रेस्ट करती हैं, तो ये लोड बियरिंग स्ट्रक्चर कहलाएगा। अब ऑब्वियस सी बात है कि जो नीचे की दीवारें हैं ये इस तरीके से कंस्ट्रक्ट की जाएंगी कि पूरे स्ट्रक्चर का लोड ये ले पाए, तो नीचे थिकनेस जो है वो ज्यादा होंगी। ऊपर वाला फ्लोर अगर आप बना रहे हैं तो ऊपर वाले फ्लोर की इतनी थिकनेस हम नहीं कंसीडर करते हैं। ओवरऑल स्ट्रक्चर का लोड कैसे आएगा, सबसे टॉप वाली जो स्लैब होगी उस टॉप वाली स्लैब से वहां की दीवारों से, उन वॉल से इन वॉल्स के ऊपर और फिर नीचे। ये भी बात ध्यान में रखी जाएगी कि जब भी आप मान लीजिए ये ग्राउंड फ्लोर आपने बना लिया, ग्राउंड फ्लोर की ये जो लोड बियरिंग वॉल्स हैं, इन लोड बियरिंग वॉल्स के ऊपर ही एग्जैक्टली आनी चाहिए इससे ऊपर वाला जो फ्लोर है उसकी वॉल्स। कहीं कोई पार्टीशन वॉल आ गई, हाफ ब्रिक थिक वॉल आ गई तो बात अलग है, अदरवाइज सारी वॉल्स जो है वो नीचे वाली वॉल्स के ऊपर ही आनी चाहिए for safety point of view.
So load is transferred through roof, फिर वॉल्स पे, फिर फाउंडेशन पे आया, फिर अर्थ पे, रूफ से आया, वॉल्स के ऊपर, वॉल से फाउंडेशन, फाउंडेशन से सॉइल के ऊपर ये ट्रांसफर हो गया। चलिए लास्ट मोमेंट में क्या करें, पढ़ाई, पढ़ाई करते हैं अभी फिलहाल। इस पूरे सेशन के अंदर जो भी COMPONENTS हैं उन सबको पढ़ेंगे हम, फिर एक सेशन पर्टिकुलरली रखेंगे इसी का ही जिसके अंदर सारे क्वेश्चंस होंगे उसके, क्योंकि अब अगर ये करेंगे कंप्लीट तो फिर चार घंटे का ये सब्जेक्ट चला जाएगा। तो अभी फटाफट से समझ लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें होती हैं, क्या चीज़ें पढ़नी है, फिर उनसे क्वेश्चंस कैसे आएँगे ये अभी इस सेशन में भी देखेंगे हम और बाद में क्वेश्चंस के थ्रू प्रैक्टिस भी करेंगे। फ्रेम स्ट्रक्चर जो हमारा होता है, तो फ्रेम स्ट्रक्चर के अंदर आप सबको पता है जो हम कंप्लीट अभी पढ़ रहे हैं इन दिनों कि हम पढ़ते हैं फाउंडेशन, फुटिंग पढ़ेंगे, फुटिंग के ऊपर प्लिंथ बीम्स आ जाएँगे, फिर उसके बाद ऊपर आप चलेंगे तो फिर कॉलम्स आएँगे, फिर बीम्स आएँगे, उनके ऊपर स्लैब्स रेस्ट करेंगी। तो ये ऐसे स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, फ्रेम्ड स्ट्रक्चर बोलते हैं, जिसके अंदर लोड जो ट्रांसफर होगा वो लोड ट्रांसफर स्लैब से बीम पर आएगा, बीम से कॉलम में आएगा, कॉलम से नीचे चलता चला जाएगा और फाइनली आपकी फुटिंग तक ट्रांसफर होगा, फुटिंग से फिर वो सॉइल में ट्रांसफर हो जाएगा। जितने भी मल्टी स्टोरे बिल्डिंग्स होती हैं, मल्टीपल फ्लोर्स वाली बिल्डिंग होती हैं, उनके अंदर क्या होता है, यही फ्रेम्ड स्ट्रक्चर अडॉप्ट किया जाता है। जैसा आपको यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है कि इंडिविजुअल फ्लोर्स बना लिए, बीच के पार्टीशंस बाद में किए जाते हैं डिपेंडिंग अपॉन हमारी रिक्वायरमेंट क्या है। क्लियर? देखिए एक बार मैं आपको बता देता हूँ जो भी आपकी जेनरिक घर घर की बातें हैं, कौन सी चीज़ें क्या करना चाहिए, लास्ट मोमेंट में कैसे करना है, ये सब जानना इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये सब्जेक्ट पढ़ते हैं, उसके बाद एक सेपरेट वीडियो के अंदर ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे। So till then please maintain some patience और अभी आप पढ़ाई पर ध्यान दीजिएगा।
फ्रेम स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं। फ्रेम स्ट्रक्चर के अंदर slab, slab to beam, beam to column, column से फुटिंग, फुटिंग से अर्थ के ऊपर लोड ट्रांसफर हो जाएगा। सबसे ज्यादा जो इस फ्रेम स्ट्रक्चर के अंदर इस्तेमाल होने वाला मटेरियल है वो है ऑब्वियसली आरसीसी। तो इसमें ऐसा कुछ याद रखने वाली चीजें नहीं है। फिर उसके बाद आ जाता है कंपोजिट स्ट्रक्चर। कंपोजिट स्ट्रक्चर का एग्जाम्पल हो सकता है कि कुछ फैक्ट्रीज के अंदर भी यूज किया जा सकता है, घर के अंदर भी ये कंपोजिट स्ट्रक्चर जो है यूज किया जा सकता है। कंपोजिट स्ट्रक्चर घर के अंदर अगर मान लीजिए आपका घर दो फ्लोर तीन फ्लोर का आप बना रहे हैं, थोड़ा बल्कि स्ट्रक्चर बन रहा है, तो उसके अंदर कहीं ना कहीं आरसीसी के कॉलम्स भी यूज किए जा सकते हैं, लोड बियरिंग वॉल्स भी यूज की जा सकती है। तो कॉम्बिनेशन हो जाएगा इसके अंदर। यहाँ पर कंपोजिट स्ट्रक्चर के अंदर लोड बियरिंग स्ट्रक्चर भी होगा, इसमें लोड बियरिंग वॉल्स भी होंगी और कॉलम्स भी होंगे, आरसीसी वाला स्ट्रक्चर भी ये होगा। Warehouses, large halls, factories etcetera, इन सब जगह पर यह इस्तेमाल होता है। किसी भी बिल्डिंग के तीन इंपॉर्टेंट COMPONENTS होते हैं, पहला फाउंडेशन, दूसरा प्लिंथ, तीसरा सुपर स्ट्रक्चर। ये वर्ड्स आप अक्सर सुनते हैं लेकिन पता नहीं होता है हमें कि एग्जैक्टली हम किसकी बात कर रहे हैं। ठीक है, एक फीलिंग आ जाती है कि हाँ सुपर स्ट्रक्चर बोल रहे हैं, ग्राउंड से कुछ कुछ ऊपर होगा, लेकिन एग्जैक्टली किसको बोलते हैं वो आपको यहाँ पर देखना है। एक छोटा सा डायग्राम है, इस डायग्राम को ध्यान से आप देखिएगा। ये डायग्राम कैसे बनाया गया, एक घर था, उसका क्रॉस सेक्शन, उसको ऐसे अगर कट करें हम और फिर उसको देखें तो नीचे फाउंडेशन से लेकर के टॉप जो पैरापेट वॉल है, बाउंड्री वॉल जो छत की जिसको बोल देते हैं, वहां तक क्या-क्या चीजें प्रेजेंट हैं ये देख लेते हैं। सबसे नीचे हम पहुंचे, सबसे नीचे हमारे पास कंक्रीट का बेड आ गया, ये फुटिंग वाला लेवल आ गया। ग्राउंड लेवल से नीचे का जो भी स्ट्रक्चर होता है, यहां पर ग्राउंड लेवल है हमारा, ग्राउंड लेवल को ऐसे इस तरीके से इंक्लाइंड लाइन से शो कर दिया जाता है। ग्राउंड लेवल को कुछ यूं हम शो कर देते हैं, तो ये ग्राउंड लेवल है। ग्राउंड लेवल से लेकर के जिस डेप्थ तक आपको एक्सकेवेशन करना पड़ेगा वो फाउंडेशन की डेप्थ हो जाएगी। यहां से आपकी फाउंडेशन बननी शुरू होगी, कंक्रीट बेड, फिर उसके बाद first footing, second footing, third footing and so on. Footing बोल देते हैं ये कंक्रीट वाले जो भी स्ट्रक्चर्स होते हैं इनको, फाउंडेशन बोल देते हैं फुटिंग प्लस सॉइल कॉम्बिनेशन जो हमारा है ये उसको ओवरऑल फाउंडेशन बोल देते हैं। तो ग्राउंड लेवल से नीचे के स्ट्रक्चर को कहा जाता है सब स्ट्रक्चर, इससे ऊपर के स्ट्रक्चर को कहा जाता है सुपर स्ट्रक्चर। इससे ऊपर का जो भी स्ट्रक्चर होगा उसे हम बोलेंगे सुपर स्ट्रक्चर। तो सुपर स्ट्रक्चर देखिए ग्राउंड लेवल से शुरू होता हुआ ऊपर चलता चला जा रहा है टॉप के ऊपर तक। सो ये सुपर स्ट्रक्चर है, ग्राउंड लेवल से नीचे सब स्ट्रक्चर, उससे ऊपर सुपर स्ट्रक्चर। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट और कौन-कौन से COMPONENTS हैं इनकी बात करते हैं। फाउंडेशन के बाद फिर आपकी जो, अ, सॉरी ग्राउंड लेवल के बाद अब आपकी प्लिंथ शुरू होती है। इस प्लिंथ वाले पोर्शन के अंदर नीचे डीपीसी भी आप प्रोवाइड कर देंगे ताकि मॉइस्चर जो है, डैम्पनेस जो है वो नीचे से ऊपर वाले स्ट्रक्चर के अंदर ट्रेवल ना कर पाए। इसको जूम ही नहीं कर लेते हैं। देखिए I hope आपको ये क्लियरली दिख पा रहा होगा।
जस्ट अ मिनट, ये मेरे को विजिबल हो जाएगी, ये कैसा दिख रहा है, दिख रहा है, क्लियर है। देखिए तो नीचे का सबस्ट्रक्चर कंक्रीट, फिर फर्स्ट फुटिंग, सेकंड फुटिंग, ऐसे फुटिंग बनती चली जाएंगी। ये स्टेप्स हैं इसके। यहां से ग्राउंड लेवल शुरू हुआ। ग्राउंड लेवल के बाद आती है आपकी प्लिंथ, जिसके अंदर आपने क्या-क्या चीजें प्रोवाइड की। यहां से आपकी फाउंडेशन आ रही थी, या ये कॉलम था, दीवार था, जो भी था, ये चलता आ रहा था यहां से। और ये ग्राउंड लेवल, अब ये घर के अंदर एंटर करने के लिए स्टेयर्स आपको दे रखे हैं, स्टेप्स आपको दे रखे हैं। ये प्लिंथ लेवल आ गया। प्लिंथ लेवल से नीचे आपने यहां पर प्लिंथ लेवल फ्लोर बनाया, उसके ऊपर यहां डीपीसी प्रोवाइड की गई, डैम्प प्रूफ कोर्स प्रोवाइड किया गया। डैम्प प्रूफ कोर्स किस लिए प्रोवाइड किया गया? ताकि नीचे का मॉइस्चर इससे ऊपर ना चला आए। यहां पे आपने वर्टिकल डीपीसी भी प्रोवाइड कर दी। वर्टिकल डीपीसी इसलिए प्रोवाइड कर दी कि इसके अंदर फ्लोर के नीचे अगर कोई मॉइस्चर है तो वो यहां से ऐसे ऊपर ना चल के आ पाए, इस स्ट्रक्चर तक ना पहुंचे। तो यहां वर्टिकल डीपीसी दे दी, यहां पर हॉरिजॉन्टल डीपीसी हमने दे दी, नीचे से ऊपर तक जो मॉइस्चर है वो ट्रेवल करके ना जाए, डैम्पनेस जो है वो ट्रेवल करके ना जाए। फिर उसके बाद आपका सुपर स्ट्रक्चर शुरू हुआ। सुपर स्ट्रक्चर के अंदर प्लिंथ लेवल फ्लोर जो है उससे ऊपर ये डोर फ्रेम आ गया। डोर के ऊपर आपका छज्जा दिया हुआ होता है, या जो आरसीसी सन शेड आप दे देते हैं। डोर के जस्ट ऊपर साथ ही में यहां पर एक लिंटेल भी होगा। लिंटेल मतलब जो डोर के ऊपर की ब्रिक्स होती हैं, दरवाजे के ऊपर की जो ब्रिक्स है उनका लोड कौन कैरी करेगा, ये लिंटेल कैरी करेगा। फिर इससे ऊपर अगर हम चलेंगे तो यहाँ पे आप कॉर्बेल या कॉर्निस जो है ये प्रोवाइड कर देते हैं, आर्किटेक्चरल फीचर्स दिखने के लिए थोड़ा अच्छा लगे। फिर उसके बाद आपकी स्लैब आ गई। अब यहाँ तक का एक फ्लोर हो गया, ये ग्राउंड फ्लोर आपका हो गया। फिर इससे ऊपर आपका फर्स्ट फ्लोर शुरू हो गया। फर्स्ट फ्लोर के अंदर फिर से आपने यहाँ पर कोई विंडो दिखा रखी है, तो विंडो के बॉटम पे क्या प्रेजेंट होती है, सिल प्रेजेंट होती है। विंडो के टॉप के ऊपर क्या प्रेजेंट होता है, विंडो के टॉप के ऊपर लिंटेल होता है, जिससे कि विंडो के ऊपर की जो ब्रिक्स है उसका लोड वो कैरी करके साइड में डिस्ट्रीब्यूट कर पाए। फिर यहां पर विंडो के बाहर का ये वाला पोर्शन, इसको हम क्या बोलते हैं, रिवील बोलते हैं, या फिर रिवील समझने के लिए आप यूं मान लीजिए विंडो के अंदर आप जाके बैठ जाएं तो जितने पोर्शन के अंदर आप बैठ रहे हैं, जो वो पोर्शन विंडो के पेन, विंडो पेन या जो विंडो के ग्लासेस है वहां से लेकर के वॉल के लेवल तक, वो जो डिस्टेंस है वो क्या कहलाएगा, रिवील कहलाएगा। उसके बाद आपने वेदर शेड या फिर आप वो छज्जा जो है ये फिर से प्रोवाइड कर दिया विंडो के ऊपर, जिससे बारिश का पानी विंडो के ऊपर ना गिरे। फिर उसके बाद आपने यहाँ पर कॉर्निस प्रोवाइड कर दी टॉप के ऊपर, एंड इससे ऊपर अगर हम चलेंगे तो ये आरसीसी स्लैब, फर्स्ट फ्लोर की स्लैब। फिर आप चले गए छत पे, टेरेस आ गया। टेरेस के ऊपर आपने ये पैरापेट वॉल प्रोवाइड कर दी, जिसे हम बाउंड्री वॉल बोल देते हैं, पर वो एक्चुअल में बाउंड्री वॉल नहीं है। बाउंड्री वॉल का मतलब है कि हम प्लॉट की बाउंड्री जो कर रहे हैं वो बाहर वाली दीवार, घर के बाहर वाली। तो शब्दों का अंतर आ जाता है, जैसे जैसे हम सिविल इंजीनियर और एक आम इंसान, इन दोनों के अंदर अंतर पहचानेंगे तो यही डिफरेंस। बाउंड्री वॉल मतलब घर की जो बाउंड्री वॉल है, प्लॉट की जो है। पैरापेट वॉल मतलब छत के ऊपर जो हमने बनाई है, तो for the purpose of safety.
तो पैरापेट वॉल हो गई, इसके ऊपर इसकी कोपिंग हम प्रोवाइड कर देते हैं। तो ओवरऑल इस तरीके से ये मेन मेन COMPONENTS है जिनमें से आपको नाम जो याद होने चाहिए वो कौन-कौन से होने चाहिए। पहला कि फाउंडेशन क्या होता है, फिर सुपर स्ट्रक्चर क्या होता है, फाउंडेशन या सब स्ट्रक्चर कह लीजिए, फिर प्लिंथ, फिर सुपर स्ट्रक्चर, तो ये आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो इनमें क्या-क्या चीजें आपको ध्यान रखनी है। Part of building constructed below the ground level, बच्चा बच्चा जानता है कि फाउंडेशन क्या होता है। ये सॉइल के डायरेक्टली कॉन्ट्रैक्ट, अ, कॉन्टेक्ट में होती है। जो भी लोड ये यहाँ ला करके ट्रांसफर करेगी तो हमें इंश्योर करना होगा कि इसके नीचे की सॉइल उस पर्टिकुलर लोड या स्ट्रेस को बियर कर पाए। प्लिंथ जो है बिल्डिंग पार्ट, अब एज it is definition आती है इसलिए इंपॉर्टेंट है ये। प्लिंथ आपको वैसे समझ में आ गया, लेकिन डेफिनेशन में जब लिखा हुआ आएगा तो क्या लिखा हुआ आएगा कि बिल्डिंग का वो पार्ट जो ग्राउंड लेवल से तो ऊपर है, building part above the ground level. अब आपको यहां पर दिखाई दिया ये ग्राउंड लेवल था, ग्राउंड लेवल से तो ऊपर है, building part above the ground level up to floor level, ground level से ऊपर चले, फ्लोर लेवल तक गए, इसको क्या बोलते हैं, प्लिंथ बोलते हैं। Built up area is measured at plinth level, it is known as plinth area. तो एस्टिमेशन कॉस्टिंग के अंदर हमने पूरा ये प्लिंथ एरियाज ही बात की थी वहां पर कि प्लिंथ एरिया कितना है। तो इस लेवल के हिसाब से ये सुपर स्ट्रक्चर का जो भी यहां तक, यहां से यहां तक जो एरिया इंक्लूड होगा वो क्या कहलाता है, वो प्लिंथ एरिया कहलाता है। फिर उसके बाद सुपर स्ट्रक्चर, ग्राउंड लेवल से ऊपर जो भी आपका स्ट्रक्चर जा रहा है वो सुपर स्ट्रक्चर आएगा। फाउंडेशन को सब स्ट्रक्चर के नाम से भी जानते हैं। पूरे भी स्ट्रक्चर का जो भी लोड होगा वो यहीं आकर के ट्रांसफर होगा। अलग-अलग टाइप की फुटिंग हो सकती है, strip, rectangular, isolated, pile, combined etcetera. Plinth की अगर हम बात करें तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे पूछता है कि प्लिंथ की हाइट कम से कम कितनी होनी चाहिए। ये जो प्लिंथ था आपके पास, इस प्लिंथ की हाइट कम से कम कितनी होनी चाहिए। So height of plinth should not be less than 45 centimetre, ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है। सुपर स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो इसमें एज सच डेटा रिलेटेड याद रखने वाला कुछ भी नहीं है। आपको पता है सुपर स्ट्रक्चर के अंदर क्या-क्या चीजें आएंगी। ग्राउंड लेवल से ऊपर जो भी बिल्डिंग में दिखाई दे रहा है सब कुछ सुपर स्ट्रक्चर है। सुपर स्ट्रक्चर ऑब्वियसली जैसे दीवारें हैं तो ये स्लैब का लोड कैरी कर रही हैं, अगर आपका लोड बीयरिंग स्ट्रक्चर है, फ्रेम स्ट्रक्चर नहीं है तो। लोड बीयरिंग स्ट्रक्चर एग्जाम्पल के तौर पे हमारे घर जो एक फ्लोर दो फ्लोर के हम बनाते हैं उनमें इतने ज्यादा हम कॉलम्स नहीं यूज करते हैं, उनके अंदर लोड बीयरिंग वॉल्स ही होती हैं। हाँ, बीम्स यूज कर लेते हैं हम, जहां पर भी स्पान थोड़ा ज्यादा होगा वहां बीम्स यूज कर ली जाती हैं, अदरवाइज सिंपल दीवारें बनाई, टेन बाई टेन का अगर रूम बनाना है या ट्वेल्व बाई ट्वेल्व का बनाना है तो उतने में चल जाएगा, डायरेक्ट स्लैब लगा दीजिए, उसमें कोई बीम की रिक्वायरमेंट या ऐसा सच नहीं होता, स्टील की क्वांटिटी सही तरीके से बस यूज कर ली जाए। Generally walls are used to enclose and divide the floor space. Load bearing wall should be string enough, strong enough. Load bearing wall should be Strong enough to take its own weight, superimposed weight and lateral pressure of wind. दीवार जो है वो खुद का वेट भी ले पाए, ऊपर से जो लोड आ रहा है वो भी, हवा का भी, ये सारा ले पाए। तो इसके अलावा हमारे घर से हमारी क्या एक्सपेक्टेशन होती है सुपर स्ट्रक्चर से? हीट आ रही है, बाहर से गर्मी आ रही है तो उससे प्रोटेक्ट करे, कोल्ड आ रही है तो उससे प्रोटेक्ट करे, बारिश है तो उससे प्रोटेक्ट करे, तो इन सबसे इंसुलेशन प्रोवाइड करे हमें, that's it. फिर basement, ground and upper floors, ये भी बताने की कोई ज़रूरत है। बेसमेंट, ग्राउंड, अपर फ्लोर, ये क्या होते हैं? Support to occupants, furniture, fixtures and equipments of building. Floor immediately above the ground level is known as ground floor. Ground floor हम किसको बोलते हैं पता है आपको? डन। ग्राउंड फ्लोर, फिर फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर, ऐसे स्टार्ट होते हैं। अगर आपकी ग्राउंड फ्लोर के ऊपर पार्किंग है तो उसे हम क्या बोल देते हैं? स्टिल्ट फ्लोर बोल देते हैं। अगर ग्राउंड फ्लोर के ऊपर ही अगर पार्किंग है तो उसे स्टिल्ट फ्लोर बोल देते हैं हम। Floor has two types, floor के दो टाइप्स होते हैं। अगर एक होता है उसका, या दो कंपोनेंट होते हैं उसके, एक होता है सब फ्लोर, एक होता है फ्लोरिंग। फ्लोरिंग मतलब जो ऊपर हमें टाइल्स दिख रही हैं, फिनिशिंग जो प्रोवाइड कर दी, और सब फ्लोर वो फ्लोरिंग के नीचे का कंपोनेंट है जो उस ऊपर वाली जो फिनिशिंग वाली लेयर है उसको सपोर्ट कर रहा है, स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर रहा है। सो सब फ्लोर जो होता है that impart strength and stability to support the superimpose load. Flooring जो आपके पास होती है ये क्लीन फिनिशिंग प्रोवाइड करती है, स्मूथ एंड ड्यूरेबल रेजिस्टेंस जो है वो टॉप के ऊपर प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट ओवरऑल स्ट्रक्चर के अंदर फिर से आप ये सारे कंपोनेंट देख सकते हैं। ये फाउंडेशन लेवल आ गया, ये यहाँ तक ग्राउंड लेवल से ऊपर तक ये प्लिंथ लेवल था या प्लिंथ की ये लेयर थी। यहाँ पे आपने फ्लोरिंग प्रोवाइड की, इस फ्लोरिंग से नीचे आपने इस फ्लोरिंग का बेस प्रोवाइड किया, फिर यहाँ पर डीपीसी प्रोवाइड की जा रही है, ये ऊपर ना मॉइस्चर लेकर के जाए इसके लिए। फिर बाकी सारे कंपोनेंट ऑलरेडी डिस्कस्ड हैं। अब बिल्डिंग के कंपोनेंट्स में नेक्स्ट आता है सिल्स क्या होती हैं, लिंटेल्स क्या होती हैं। तो लिंटेल जो होता है कोई भी ओपनिंग के अंदर, दीवार में जो भी ओपनिंग होती है उसका टॉप मोस्ट लेयर जो होता है वो लिंटेल कहलाता है। बॉटम मोस्ट जो होता है उसे हम कहते हैं सिल, जैसे विंडो सिल होती है। तो इसके अंदर ये वेदर शेड बोल दीजिए, छज्जा बोल दीजिए इसको। लिंटेल में और छज्जा में डिफरेंस क्या है? लिंटेल is provided कि इस विंडो से ऊपर की ये जो ब्रिक्स है वो लोड वो कैरी कर पाए, और छज्जा जो प्रोवाइड करते हैं वो सन शेड प्रोवाइड कर रहे हैं या बारिश से प्रोटेक्ट करने के लिए हम प्रोवाइड कर रहे हैं। सो, ये आपको समझ में आ गया होगा कि इनके अंदर बेसिक डिफरेंस क्या होता है। डोर्स, विंडोज एंड वेंटिलेटर्स, ये तो आपको बताने की जरूरत है ही नहीं कि डोर्स क्या होते हैं, विंडोज क्या होते हैं, वेंटिलेटर्स क्या होते हैं। कुछ इनके अंदर नाम जो है वो आप जरूर देख लीजिएगा। अगर हम एक डोर के COMPONENTS की बात करें तो डोर में बहुत ही सिंपल से सिंपल COMPONENTS की तरफ चलते हैं। सबसे सिंपल कंपोनेंट आ जाता है लॉक सेट। लॉक जो हम यूज कर रहे हैं या डोर नॉब यूज होते हैं, हैंडल होगा तो इसके अंदर वो यूज होगा यहाँ पर। फिर उसके बाद आ जाते हैं हम एक, दो, तीन, ये जो हिंजेस प्रोवाइडेड होती हैं जिनके अबाउट ये डोर ओपन या क्लोज होता है, वो हिंजेस हम सबने देखी है यहाँ पर, ये डोर हिंज प्रोवाइड कर दी जाती है। उसके बाद इस डोर के अंदर यहाँ पर एक, दो, तीन, ये जो हॉरिजॉन्टल मेंबर्स हमें दिखाई देते हैं, ये हॉरिजॉन्टल मेंबर्स को हम बोल देते हैं रेल्स। ये टॉप रेल, बॉटम रेल, ये आपने यहाँ पर रेल्स प्रोवाइड कर रखी हैं। ये मीडियम वाली रेल को लॉक रेल भी बोल देते हैं, जिसके ऊपर लॉक यूज हो रहा है। फिर उसके बाद आते हैं मुलियन, ये होते हैं वर्टिकल मेंबर। ये फर्स्ट आ गया आपके पास, ये सेकंड आ गया। तो ये वर्टिकल मेंबर जो होते हैं, ये वाला और ये वाला, ये कहलाते हैं मुलियन। क्लियर? हिंज हो गया, मिलियन हो गया। इनके बीच में ये जो स्पेस बच गया, ये क्या यूज हो जाएँगे? पैनल्स यूज होंगे, इनके बीच में पैनल्स यूज होंगे। तो फिर से एक बार सारे कंपोनेंट्स रिवाइज कर लेते हैं कि एक डोर के अंदर क्या-क्या देखने को मिलता है। डोर के अंदर एक लॉक सेट देखने को मिलेगा आपको, हिंजेस देखने को मिलेंगे इसके अंदर आपको, टॉप रेल और लॉक रेल, बॉटम रेल ये देखने को मिलेंगी। ये मुलियन दिखेगा, ये मिलियन दिखेगा। इस पोर्शन को बोलते हैं स्टाइल, या इसको लॉक स्टाइल भी इस साइड में हम बोल देंगे। अगर इस फ्रेम के ऊपर आए, अब दो चीजें आती है, एक तो डोर और एक आता है फ्रेम। फ्रेम जो है जिसके अंदर ये डोर जाकर के क्लोज होगा, ये इस फ्रेम की केसिंग हो गई यहाँ पर, और फिर इस केसिंग के अंदर जो ये वाला कंपोनेंट होगा यहाँ पर जो आपको दिखाई देता है, इन्हें बोलते हैं हम जैम्स। इन्हें क्या बोलते हैं? जैम्प बोलते हैं। नेक्स्ट पोर्शन आता है रूफ का। रूफ के अंदर जैसे स्टील डिजाइन में भी हमने बात की थी, टॉप मोस्ट पोर्शन जो है उसे रिज बोल देते हैं, फिर उसके बाद ये आपकी टॉप कोड्स आ जाती हैं या राफ्टर आ जाता है। फिर ये जॉइस्ट है हॉरिजॉन्टल मेंबर, यहाँ पर वॉल प्लेट या बियरिंग प्लेट लगी हुई होती है जो वॉल के ऊपर लोड को ट्रांसफर करती है। So roof is the uppermost part of a building which is constructed in the form of framework to give protection to the building against rain, heat, snow, wind, frost etcetera. इसके दो कंपोनेंट आते हैं, एक तो होता है रूफ का डेक जो बेसिक स्ट्रक्चर बनाते हैं हम उस रूफ को सपोर्ट करने के लिए, और एक उसके ऊपर शीट जो लगाते हैं रूफ की कवरिंग जो हम प्रोवाइड करते हैं। So one is roof decking, जिसके अंदर हम बोल रहे हैं कि स्ट्रक्चरल कंपोनेंट जो कि रूफ को सपोर्ट करने वाला है, और फिर उसके बाद एक लेयर लगा देते हैं, एक शीट लगा देते हैं जो कि रूफ कवरिंग कहलाती है। क्लियर? नेक्स्ट आते हैं ridge roof. The ridge of a roof is the peak where two opposing roof panels meet. ये रिज जो है वो कौन सा कंपोनेंट होता है? टॉप मोस्ट पॉइंट होता है। जॉइस जो होता है वो बीम्स होती है running perpendicular to the ridge of gable roof. ये जो आपकी रिज चल रही थी इस तरीके से इनटू the plane, इसके परपेंडिकुलर आपका जॉइस चलता है, ऐसे रिज और इस तरीके से ही जॉइस्ट चल रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें राफ्टर, राफ्टर क्या है आपके पास? Series of sloped structural members that extend from the ridge और hip to the wall plate. तो ये जो आपके पास ये आ रहा है ये राफ्टर हो गया। इसी तरीके से नेक्स्ट ट्रस के अंदर फिर ये राफ्टर, नेक्स्ट ट्रस में फिर ऐसे राफ्टर्स या टॉप कोड्स जो होती हैं वो हम बोलते हैं। सॉफिट क्या होता है?
स्ट्रक्चर के अंदर नीचे से आप यहाँ पर देखेंगे तो ये वाला कंपोनेंट आपको सॉफिट दिखाई देगा, सामने से अगर आप देखेंगे तो फेशिया दिखाई देता है। तो सॉफिट एंड फेशिया। नेक्स्ट आते हैं टाइप्स ऑफ रूफ्स। रूफ्स के टाइप के अंदर आप डायग्राम से याद रखेंगे तो ज्यादा बेहतर याद रहेगा, क्योंकि वर्ड्स में जब लिखा होगा वो पढ़ेंगे तो डायग्राम अपने आप दिमाग में आ जाएगा। डॉर्मर रूफ जो होती है वो एक ऐसी रूफ होती है जिसके अंदर ये स्लोपिंग साइड के ऊपर विंडो प्रोवाइडेड होती है। सो डॉर्मर रूफ कौन सी होती है? It is a roof structure, it is a roof structure often containing a window that projects vertically beyond the plane of a pitched roof या स्लोपिंग रूफ के बाहर जो प्रोजेक्ट करती है। नेक्स्ट आता है गैम्ब्रिल। गैम्ब्रिल के अंदर आपको दो साइड्स में स्लोपिंग दिखती है और हर स्लोप के अंदर भी एक ब्रेक होता है। दो साइड में स्लोप दिखेगा और एक स्लोप और इसमें ब्रेक आ गया, इस साइड में भी स्लोप, उसमें ब्रेक आ गया, तो दोनों साइड पे स्लोपिंग होती है और हर स्लोप के अंदर एक ब्रेक आपको देखने को मिलता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो हमारे पास आती है वो आती है मनसार्ड। मनसार्ड रूफ के अंदर क्या होता है, चारों साइड में स्लोप करती है जो रूफ होती है वो, और a break in slope, break in slope, break in slope, दो साइड्स आपको दिख रही हैं, दो पीछे इनके, तो टोटल फोर साइड्स के ऊपर वो स्लोप करती है। A roof which has four sloping sides, each of which becomes steeper halfway down. फिर उसके बाद आती है हमारी हिप टाइप की roof. So a hip roof और हिप रूफ या फिर हिप्ड रूफ भी इसे बोलते हैं, ये एक ऐसी रूफ है जिसपे सारी साइड्स जो हैं वो स्लोप करती है डाउनवर्ड, लगभग लगभग एक जेंटल से स्लोप से, एक जेंटल स्लोप प्रोवाइड कर देते हैं, इसे हम बोल देते हैं कि this is a type of hip roof. So I hope, I hope आपको समझ में आ गया होगा। चार टाइप्स के देखे अभी हमने। फिर उसके बाद ओपन गेबल, जो बचपन के अंदर हम हमारे ड्राइंग्स में बनाया करते थे, जो हमारी कलाकारी हम दिखाते थे ड्राइंग बुक में, एक हट बनाते थे, तो वो हट कौन सी बनाते थे हम, ओपन गेबल टाइप की, ऐसे दो साइड्स में ऐसे स्लोप करती हुई। इसके अलावा कुछ और रूफ्स भी हो सकती हैं, जैसे फ्लैट रूफ, जहां पर बारिश कम आए वहां पर फ्लैट रूफ प्रोवाइड कर सकते हैं। शेड, जो इंक्लाइंड रूफ आप प्रोवाइड कर देते हैं वो हो जाएगा। हेक्सागोनल गजीबोज, जो भी आप ऐसी जगह जाते होंगे जहां पर कोई रेस्टोरेंट होता है थोड़ा फैंसी सा, या फिर अगर मान लीजिए थोड़ा ऐसे विलेज टच को बनाता हुआ अगर बनाया तो वहां पे आपको ऐसा दिखता है, गजीबो टाइप के आपको हट दिखते हैं। हेक्सागोनल शेप का भी हो सकता है, कोई और शेप का भी हो सकता है, इस तरीके से गजीबोज होता है। कॉम्बिनेशन हो सकता है, अलग-अलग कॉम्बिनेशन से आप रूफ बना सकते हैं। फिर उसके बाद आती हैं स्टेयर्स। घर के अंदर स्टेयर्स आपने देखी होंगी। स्टेयर के अंदर अब घर वाली स्टेयर जो है हमारी, अगर आपने आरसीसी से बना रखी है तो बात अलग है, लेकिन यहाँ पे ओवरऑल COMPONENTS की बात कर रहे हैं कि अगर वुड से भी बनाई हुई होगी, कल को आप यूरोप चले जाएंगे वहां भी आपका एक घर होता होगा, तो वहां पे सब कुछ आरसीसी से नहीं बनाया जाता है। COMPONENTS की अगर हम बात करें तो कौन-कौन से कंपोनेंट, टॉप से शुरू कर लेते हैं। ऊपर ही ऊपर आपको हैंडरेल दिखाई देता है जिसके ऊपर हाथ रख के आप चलते हुए आते हैं, बचपन में जिस पे आप फिसला करते थे।
फिर ये जो लास्ट में एक पोल प्रोवाइड कर देते हैं एंड में, न्यूअल पोस्ट, जहां आकर के हैंड रेल खत्म हो जाती है, इसे बोल देते हैं न्यूअल पोस्ट बोल देते हैं, न्यूअल या फिर न्यूअल पोस्ट। इनके अंदर ये जो वर्टिकल मेंबर्स जो आपके हैंड रेल से लेकर के नीचे तक आ रहे थे स्ट्रिंगर तक, ये कहलाते हैं बेलूस्टर। स्ट्रिंगर जो है वो ऐसे इंक्लाइंड पोस्ट हैं, एक इस तरफ एक इस तरफ, जिनके ऊपर ये जो स्टेयर्स के स्टेप्स जो हैं वो लगे हुए हैं। और इन स्टेप्स में कंपोनेंट क्या होता है, इस एक स्टेप के अंदर ये वर्टिकल कंपोनेंट को बोलते हैं हम राइजर, हॉरिजॉन्टल को ट्रेड, फिर राइजर, फिर ट्रेड। तो यहाँ पे जो आपको लाइट कलर के अंदर दिखाई दे रहा है that is riser, dark colour में जो दिख रहा है that is trade. तो राइज एंड ट्रेड। अब स्टेयर्स जो है वो क्या काम कर रही है, सर्कुलेशन का काम करवा रही है, एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर ले जाने में मदद कर रही हैं हमारी। स्टेयर्स हैं, लिफ्ट्स हैं, रैंप्स हैं, etcetera. Stairs, lifts, ramps etcetera, इन सब का काम क्या होता है, वर्टिकल ट्रांसपोर्टेशन का, एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर के ऊपर लेके जाना। जिनमें से आपने क्या क्या देख रखा होगा, स्टेयर्स सबने देखी है, लिफ्ट सबने देखी है, रैंप्स क्या होते हैं जो हमारे घर के बाहर हम प्रोवाइड करते हैं ना, हमारा घर अगर स्ट्रीट से या फिर रोड से थोड़ा हायर लेवल पे है तो रैंप प्रोवाइड किया जाएगा जिससे हम हमारे घर के अंदर एंटर कर पाते हैं, तो वो इंक्लाइंड मेंबर रैंप जो हम प्रोवाइड कर देते हैं। उसके अलावा और क्या क्या देखा है आपने, एस्केलेटर्स देखा है मॉल्स में जो स्वचालित सीढ़ियां होती हैं, अपने आप चलने वाली जो होती हैं, तो एस्केलेटर्स आपने देखे होंगे, तो वो होंगे आपके पास। So stairs consist of treads and rise, ये होता है स्टेयर्स के अंदर, न्यूअल पोस्ट होगा, बेलुस्टर होगा, हैंड रेल्स होगा, रैंप स्लोपिंग सरफेस होता है। स्लोप जो रैंप का है वो one is to ten desirable होता है, ऑब्जेक्टिव में पूछता है स्लोप ऑफ रैंप कितना डिजायरेबल है, डिजायरेबल की बात हो रही है तो डिजायरेबल जो है वो वन is to ten होता है। एस्केलेटर्स आर एवर मूविंग, हमेशा चलती रहने वाली जो सीढ़ियां हैं वो ऐसे रोटेट कर करके चलती रहेंगी जिन पे आप मूव करते हैं। हैंड रेल क्या है, a rail that is to be design to be grasped by the hand, हाथ से हम पकड़ करके इसके ऊपर मूव कर सकते हैं। न्यूअल पोस्ट एक ऐसा वर्टिकल मेंबर है जो एंड्स में आपने यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया। न्यूअल पोस्ट जनरली प्रोवाइड कर देते हैं हम हर फ्लाइट के एंड के ऊपर प्रोवाइड कर सकते हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ तक चले फिर टर्न होके फिर से अगर स्टेयर्स थे तो वहां भी न्यूअल पोस्ट जो है वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपके पास अ स्टेयर ट्रेड। स्टेयर ट्रेड की अगर हम बात करें तो ट्रेड ये वाला पोर्शन जहां पर आप अपना पैर रखते हैं, राइजर ये वर्टिकल हाइट वाला जो पोर्शन है इसको राइजर बोलते हैं। स्टेयर स्ट्रिंजर जिसके ऊपर ये राइज और ट्रेड जो है ये फिक्स्ड है। बेल्यूस्टर जो होते हैं हैंड रेल को स्ट्रिंगर के साथ ज्वाइन करते हैं। नंबर ऑफ राइजर्स कितने होंगे, नंबर ऑफ राइजर्स पता करने के लिए आप सिंपल सा तरीका अडॉप्ट करेंगे कि जितनी फ्लोर की हाइट है डिवाइड बाय एक राइजर की जो वैल्यू है वो कितनी है। फ्लोर की जो हाइट है अगर आप ऐसे देखिए स्टेयर को अगर आप ऑब्जर्व करेंगे देखिए तो अगर यहाँ पर ग्राउंड फ्लोर था, यहाँ पहुँचते पहुँचते फर्स्ट फ्लोर आ गया, तो जितना आपके ये राइजर्स थे, एक राइजर की जो वैल्यू थी डिवाइड कर दीजिए ना सिंपली फ्लोर की हाइट से, फ्लोर की हाइट डिवाइडेड बाय एक राइजर की वैल्यू, तो नंबर ऑफ राइजर्स आ जाएँगे आपके पास, simple, clear. So number of risers is equal to total height of floor upon height of riser. Number of treads किसके बराबर होते हैं? नंबर ऑफ ट्रेड्स होते हैं जितने नंबर ऑफ राइजर्स आते हैं उनमें से एक कम कर देंगे, जितने राइजर आएँगे। जैसे इस केस में आप देखिए राइजर कितने आ रहे हैं, एक राइजर, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, छह राइजर हैं। लेकिन अगर ट्रेड्स की बात करेंगे तो ट्रेड एक, दो, तीन, चार, पांच, क्लियर, तो एक कम आता है इसके अंदर। नेक्स्ट आते हैं स्टेयर्स के टाइप्स के ऊपर। स्टेयर्स जो हैं वो क्वार्टर टर्न हो सकती हैं। क्वार्टर मतलब वन फोर्थ ऑफ आप पूरे अगर आप देखते हैं 360 डिग्री उस हिसाब से, तो क्वार्टर टर्न स्टेयर्स इस तरीके से 90 डिग्री पे टर्न करने वाली। पुराने ज़माने में आपने गोविंदा जी की मूवीज़ के अंदर देखा होगा बंगलोज, उसके अंदर ऐसे वाली स्टेयर्स होती हैं, बंगलों के अंदर सीधे जाएँगे फिर इस तरफ से भी ऊपर जा रही हैं, इस तरफ से भी ऊपर जा रही हैं। So turn at one right angle, ऐसी स्टेयर्स को बोलते हैं हम क्वार्टर टर्न। स्ट्रेट वाली तो बिल्कुल सीधी सीधी चलती जाएगी, टर्न वाले के अंदर बात कर रहे हैं। फिर आती है half turn stairs. Half turn stairs जैसे हमारे घर के अंदर जहां पर अगर मान लीजिए ऐसा जी कि स्पेस थोड़ा सा कम है, उस जगह पे अगर आपको बनानी है तो डॉग लेग स्टेयर्स के अंदर क्या होगा, यहाँ से सीधा ऊपर चले जा रहे हैं, फिर एक लैंडिंग आएगी थोड़ा रेस्ट प्रोवाइड करने के लिए, ऐसा ना लगे कि बस सीढ़ियों पे चढ़ते चले जा रहे हैं, तो यहाँ से चढ़े, फिर लैंडिंग प्रोवाइड की, फिर टर्न किए, फिर फिर से ऊपर आ गए यहाँ पर, तो इन्हें डॉग लेग स्टेयर्स बोलते हैं। फिर उसके बाद वाइंडर टाइप की भी हो सकती हैं। यहाँ पे जहाँ लैंडिंग जो है, ये कह लीजिए कि हाइट ज़्यादा थी, लैंडिंग अगर प्रोवाइड कर देंगे तो उन स्टेयर्स की सफिशिएंट नहीं होगी, राइजर्स का वैल्यू ज़्यादा करना पड़ेगा। तो हम ऐसे नहीं चाहेंगे कि कोई सीढ़ियाँ जो हो उनके राइजर बहुत ज़्यादा हो, तो चढ़ने में अनकंफर्टेबल होगा डेली। तो इसीलिए लैंडिंग के ऊपर भी यहाँ पर हम स्टेयर्स प्रोवाइड कर देते हैं, या जिसे हम बोल देते हैं वाइंडर प्रोवाइड कर देते हैं। तो ये भी हो सकता है बीच में ऐसे ओपन वेल हो। नेक्स्ट आता है लैंडिंग, और सॉरी नेक्स्ट वाली जो आपकी है ये ओपन न्यूअल वाली स्टेयर्स है। इसके अंदर आप यहाँ पर आए, यहाँ थोड़ी लैंडिंग दे दी, फिर राइज दिया, फिर लैंडिंग दे दी, फिर आप यहाँ पर ऊपर स्टेयर्स प्रोवाइड कर दें। ऐसा तब जब बीच में स्पेस आपको रखना है, थोड़ा सा ओपन एरिया आपको अगर शो करना है, ओपन रेक्टेंगुलर वेल या फिर यहाँ पर ओपन कोई ज्योमेट्रिकल वेल बनेगी। तो एग्जाम्पल क्या है, टर्निंग स्टेयर्स के अंदर क्वार्टर टर्न है, हाफ टर्न है। हाफ टर्न के एग्जाम्पल आपके पास क्या आ गए, डॉग लेग्ड और ओपन न्यूअल। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन क्या पूछता है, ऑब्जेक्टिव के अंदर क्वेश्चन आपसे पूछता है कि dog legged stairs are example of. Objective में क्वेश्चन पूछेगा dog legged stairs are example of half turn stairs.
Dog leg stairs are example of half turn stairs. देखो मित्रों, दोस्तों, साथियों, दिवाली का त्यौहार है, आप सब खूब एंजॉय कर रहे होंगे अपने घर पे, और करना भी चाहिए। लेकिन अच्छी बात है, हम साथ साथ में पढ़ भी रहे हैं। जब हम पढ़ भी रहे हैं, अपना टाइम भी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो क्यों ना हंड्रेड परसेंट कर लें। इसीलिए घर घर की बातों में अभी ध्यान मत दीजिएगा, हंड्रेड परसेंट फोकस होकर यहाँ पे पढ़िएगा। स्ट्रेटेजी, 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 सिर्फ स्ट्रेटेजी सेशन से कुछ नहीं होता, एक्चुअल में काम भी करना पड़ता है। तो पहले थोड़ा काम पे फोकस कर लेते हैं, स्ट्रेटेजिक सेशंस बाद में डिस्कस कर लेंगे। घर घर की बातें जो आप कर रहे हैं वो भी बाद में कर लेंगे। अब आप ये देखिए, मुझे जाना है घर, और मैं चाहता हूँ कि हमारा काम पहली प्रायोरिटी का काम जो है अबव ऑल एवरीथिंग मेरे लिए है कि जो मैं काम कर रहा हूँ वो, या हमारी पढ़ाई। हमारी पढ़ाई क्यों इतनी ज़्यादा प्रायोरिटी पे है? क्योंकि उससे आप सब लोग जुड़े हुए हो। इतने सारे लोगों का फ्यूचर, इतने सारे लोगों का करियर जो है वो यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है। अब उस चीज़ के लिए मुझे तो टाइम देना ही है। आपके लिए, आपके एंड पे अगर एक इंडिविजुअल के एंड पे अगर हम देखेंगे तो दोनों चीज़ें हो रही होंगी, पढ़ाई भी है, थोड़ा फेस्टिवल वाला भी एंजॉय करना है। अगर आप आराम से अभी पढ़ लेंगे तो बाकी दिन एंजॉय कर पाएंगे पूरा दिन। अगर नहीं पढ़ेंगे, पढ़ेंगे तो सही आप, लेकिन अगर ध्यान दे के नहीं पढ़ेंगे इतना, तो फिर पूरा दिन क्लासेस ले लेते हैं आराम से कि मुझे तो टाइम देना ही है, फिर लगे रहते हैं आराम से, क्या प्रॉब्लम है बताओ, कैसे करना है आप बता दीजिए, मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, वेंटिलेटर क्या होता है? वेंटिलेटर रोशनदान होता है दोस्त, जो घर में ऊपर छोटा सा ऐसे वन बाय वन फीट का हमने बना रखा होता है, हवा आ जाए जिससे क्रॉस हो जाए। आजकल नहीं बनाते हैं, पहले बना लेते थे, अभी भी बना लेते हैं जहाँ पे ज़रूरत होती है कि हाँ यहाँ वेंटिलेशन के लिए चाहिए होगा तो यूज़ कर लेते हैं। कंटिन्यू रखते हैं ना, फोकस करिएगा अभी, ठीक है, ध्यानपूर्वक। दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है। देखो लाइफ में एंजॉय करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर जी क्यों रहे हैं अगर ऐसी मजदूरों जैसी ज़िंदगी, मजदूरों जैसी प्लीज़ दिल पे मत लीजिएगा, मतलब ये कि सिर्फ लगे हुए हैं, लगे हुए हैं बस गधों की तरह कोई काम करने में, तो उसमें भी मज़ा नहीं है। लाइफ जो एक्चुअली हम पैदा क्यों हैं, एंजॉय करने के लिए, खुश रहने के लिए हुए हैं, वो भी हमें करना है। हमारे फेस्टिवल्स जो हैं, तो वो फेस्टिवल्स जो हैं वो सर्टेन टाइम्स रखा हुआ है हमने कि हाँ किसी बात को लेकर के, किसी अच्छी बात को लेकर के, किस चीज़ से हमें शिक्षा मिलती है उसको लेकर के हम सेलिब्रेट कर रहे हैं उस टाइम पे। घर परिवार रिश्तेदारों के साथ बैठ रहे हैं, बात कर रहे हैं, दोस्तों से मिल रहे हैं, सब कुछ एंटरटेनमेंट चल रहा है, वो सब बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारी लाइफ का एक बहुत अहम हिस्सा है। लेकिन साथ ही साथ में हमारा फ्यूचर, हमारा करियर भी है।
दोनों को मैनेज तभी कर पाएंगे जब यथावत समय दिया जाएगा। पढ़ाई के टाइम पे पढ़ाई करेंगे तो बाद में जो समय बचेगा एंटरटेनमेंट का, उसमें भी प्रॉपरली एंजॉय कर पाएंगे। आज क्लास ले ली तो शाम तक आप एकदम चिल रहेंगे, रिलैक्स रहेंगे कि हाँ भाई सुबह मैंने पढ़ाई की, ये क्लास मैंने अटेंड कर ली। अभी क्लास भी ढंग से नहीं ले रहे हैं, समझ भी कुछ नहीं आ रहा है, फिर बाद में पूरा दिन रहेगा पेपर है पेपर है, पढ़ना है पढ़ना है, दिवाली दिवाली एंजॉय नहीं करेंगे भाई, पढ़ाई हो रही है अभी। तो दोनों ही चीज़ें ना कर पाएंगे, ना पढ़ाई कर पा रहे हैं ना वो एंजॉय कर पा रहे हैं। इसलिए फोकस होकर थोड़ा सा काम करिए। देखिए नेक्स्ट ईयर मना लेंगे तो चलो अच्छी बात है, आपका डेडिकेशन है, लेकिन इस ईयर भी कुछ एंजॉय अगर आप करना चाहते हैं तो उसके लिए इंपॉर्टेंट है कि अभी थोड़ा पढ़ाई करें हम। हेलिकल या स्पाइरल शेप की स्टेयर्स हो सकते हैं। अभी तक कोई खास क्वेश्चंस बने नहीं हैं, अभी तक कहानियां ही चल रही हैं शुरू से अभी तक। हेलिकल जब भी आप देखते होंगे किराए के मकानों में जहाँ पे बाहर घर के बाहर कोई स्टेयर्स अगर आपको प्रोवाइड करनी है तो हेलिकल स्टेयर्स जो है वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। ज्योमेट्रिकल स्टेयर्स, अब ज्योमेट्रिकल स्टेयर्स आपके ऊपर है कि भाई मुझे तो पड़ोसी ने जो घर बनाया है उससे कुछ अलग ही बनाना है, कुछ अलग ही ज्योमेट्री की होनी चाहिए, तो वो ज्योमेट्रिकल स्टेयर्स हो सकते हैं। वो ज्योमेट्रिकल का कोई एंड नहीं है, जैसी जो मर्जी आपको जो शेप अच्छी लगे, जैसी स्टेयर्स बनाना चाहें वैसी बना सकते हैं। फिर उसके बाद बिल्डिंग कंपोनेंट के अंदर नेक्स्ट कंपोनेंट आता है, उसकी plastering, pointing, painting, white washing etcetera, ये सारी चीज़ें। प्लास्टरिंग के अंदर आप क्या करते हैं कि जो ब्रिक वर्क हो गया, ब्रिक वर्क के बाद जो अनइवननेस है उसको कवर कर रहे हैं तो प्लास्टरिंग कर देते हैं। फिर उसके बाद पॉइंटिंग की बात आती है, तो पॉइंटिंग के अंदर जो ब्रिक वर्क हमारा हुआ, दो ब्रिक की लेयर्स के बीच में, ये ब्रिक की एक लेयर, ये ब्रिक की दूसरी लेयर, इन दोनों ब्रिक की लेयर्स के बीच में यहाँ पर रेकिंग करते हैं, दो दो सेंटीमीटर का मटेरियल निकालते हैं, फिर हाई स्ट्रेंथ मोर्टार इसके अंदर फिल कर दिया जाता है, तो रेकिंग प्रोवाइड करते हैं। Painting, varnishing, polishing, finishes provide कर रहे हैं। अब आप चाहें प्लास्टर के ऊपर प्रोवाइड करें इसे, फ्लोर चाहे आप वुडन वर्क के ऊपर करें, कबर्ड्स पे करें, डोर्स विंडोज़ के ऊपर करें, तो ये सब फिनिशेस प्रोवाइड की जाती हैं। फ्लोरिंग जहाँ पर हम मूव कर रहे हैं, जिसके ऊपर हम रह रहे हैं, सो फ्लोरिंग उसके ऊपर करेंगे तो फ्लोरिंग डिपेंड करता है आप किससे कर रहे हैं। हो सकता है सिंपल टाइल्स यूज़ कर लें, ब्रिक्स यूज़ कर सकते हैं, मार्बल यूज़ कर सकते हैं, ग्रेनाइट यूज़ कर सकते हैं, ये सब यूज़ करेंगे। अब बात आती है, पहला टॉपिक हमारा खत्म। पहला टॉपिक था बिल्डिंग के COMPONENTS क्या क्या होते हैं, जिनमें ये सारी चीज़ें हमें पहले से पता थी। अब बात करते हैं कंस्ट्रक्शन ऑफ सब स्ट्रक्चर। कंस्ट्रक्शन ऑफ सब, सब स्ट्रक्चर के अंदर दो चीज़ें आ जाती हैं। एक तो आएगा कि सॉइल को समझना, एक आएगा फुटिंग को समझना। सॉइल को समझने का पार्ट फाउंडेशन इंजीनियरिंग के अंदर और इस स्ट्रक्चर को समझने का पार्ट, इसके डिजाइन का पार्ट आरसीसी के अंदर आ जाता है हमारा। सो ये पार्ट वो बिल्डिंग, बिल्डिंग का वो पार्ट जो ग्राउंड लेवल से नीचे आता है, जिसे फाउंडेशन कहते हैं, ये सब स्ट्रक्चर कहते हैं, सॉइल के डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में होगा, ये सारा लोड नीचे ट्रांसफर करेगा।
अब आप जब फाउंडेशन बनाएंगे, अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एक ब्रॉड से एस्पेक्ट से, BUILDING CONSTRUCTION के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं। सॉइल मैकेनिक्स में हमारा इंटरेस्ट क्या होता है कि सॉइल की लोड बेयरिंग कैपेसिटी कितनी है, तो फाउंडेशन का वो पार्ट देखते हैं। आरसीसी में हमारा इंटरेस्ट क्या होता है कि ये जो फुटिंग बनेगी तो ये फुटिंग के अंदर कंक्रीट कौन सा यूज़ करें, फुटिंग स्लैब कैसे यूज़ करें, इसके अंदर स्टील कितना यूज़ करें, वहाँ पर वो इंटरेस्ट आ जाता है। यहाँ पे है कि अब एक्चुअल कंस्ट्रक्शन करवाना है तो कैसे करवाएं, BUILDING CONSTRUCTION पढ़ रहे हैं अब हम यहाँ पर। तो कंस्ट्रक्शन जब करवाना है तो सबसे पहले आपको ग्राउंड के ऊपर एक लेआउट सेट करना होगा। आप ग्राउंड पे चले गए, एक्सकेवेशन या फिलिंग जो करवानी है वो करेंगे। एक लेआउट देखेंगे हम यहाँ पर कि कहाँ कहाँ पर एक्सकेवेशन होना है या वो ट्रेंच जो है वो बनना है। So excavation of foundation starts immediately after this process. Lines and marks set out by the process are known as guidelines. Guide and provide checks in the construction of foundation work. तो आप ऐसे लेआउट बनाएंगे, फिर उसके बाद एक्सकेवेशन आप स्टार्ट करेंगे। A line is a line which can easily be established is selected. तो एक लाइन जो इजीली एस्टेब्लिश की जा सकती हो, रोड से कितने डिस्टेंस के ऊपर ए पॉइंट होगा, रोड से कितने डिस्टेंस पे बी पॉइंट होगा, ये एस्टेब्लिश कर लिया। फिर ए बी लाइन जो है वो बेस लाइन की तरह एक्ट करेगी। फिर जो बिल्डिंग का प्लान है हमारे पास उसके अकॉर्डिंग हम आगे फर्दर शुरू कर देंगे इसकी एक्सकेवेशन वाला पार्ट। उसमें आप क्या क्या करेंगे, centre line, wooden pegs are driven in ground and they project. Wooden pegs लगा देंगे कुछ इस तरीके से, और ये ग्राउंड लेवल से कितना ऊपर हमें दिखाई देगी, लगभग 2.5 से 5 सेंटीमीटर, 2.5 से 5 सेंटीमीटर ग्राउंड लेवल से ऊपर ये प्रोजेक्ट करेंगे, जिनके अलोंग फिर उसके बाद हमारा एक्सकेवेशन या फर्दर पार्ट जो है वो स्टार्ट होगा। Two or more pegs are driven at equal distance on either side of the centre line. एक इस तरफ सेंटर लाइन के, एक इस तरफ आप प्रोवाइड कर रहे हैं या इस तरफ प्रोवाइड कर रहे हैं, तो दो या इससे ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। हर साइड पे आप पेग प्रोवाइड कर रहे हैं। फिर उसके बाद आप क्या कर रहे हैं, इस फाउंडेशन को आप इस तरीके से ट्रेस कर लेंगे। आप थ्रेड के थ्रू भी आप इसको पता कर सकते हैं कि किस लाइन के अलोंग आपको एक्सकेवेशन करना है। फिर स्ट्रिंग्स या जो धागे बांध लेते हैं उनके थ्रू आप यहाँ पर देखेंगे कि किस लाइन के अलोंग आप यहाँ पर चूना या लाइम पाउडर डाल देते हैं, तो उस लाइन के अलोंग एक्सकेवेशन कर लेंगे। तो अभी तक तो इतना कुछ मुश्किल आया नहीं है। साथ ही साथ में 5 मीटर के डिस्टेंस पे, यहाँ की सेंटर लाइन से भी 5 मीटर, यहाँ की सेंटर लाइन से भी 5 मीटर के डिस्टेंस के ऊपर आप क्या कर देते हैं, मैसनरी या ब्रिक से पिलर बना देते हैं छोटे-छोटे, आपने देखे होंगे। या कई बार क्या होता है, सिंपल वैसे ब्रिक्स रख के धागे बांध के वो ऐसे स्ट्रेट एक धागा बांधे हुए रखते हैं वो सेंटर लाइन को ऑब्जर्व करने के लिए। तो ये मैसनरी पिलर जो हैं वो हम लगा देते हैं यहाँ पर 1 ब्रिक थिकनेस के, या एक ब्रिक ऐसे एक ब्रिक ऐसे, इस तरीके से प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। Along the center line pegs, the masonry pillars of section one brick by one brick are constructed. Height of pillar is kept at plinth level. Plinth level के बराबर उस पिलर की हाइट हम रखते हैं। All pillars are kept at same level. Dumpy level का आप यूज कर सकते हैं इसके अंदर।
सफिशिएंट डिस्टेंस पे हम रखेंगे इनको पाँच पाँच मीटर जनरली, ताकि जो भी काम यहाँ पर हो रहा है उसमें ये ऑब्स्ट्रक्शन ना बने, रुकावट ना बने। टॉप सरफेस ऑफ पिलर को प्लास्टर कर देंगे, प्लास्टर करके इनमें कट बना देंगे ऐसे। टॉप सरफेस को प्लास्टर करेंगे और प्लास्टर करके इसके अंदर ऐसे कट बना दिया मान लीजिए, तो उसके अलोंग अब हम देख सकते हैं इसकी सेंटर लाइन, इसमें ऐसे कट कर दिया आपने तो इसके अलोंग इसकी सेंटर लाइन को ट्रेस किया जा सकता है। Top surface of pillar is plastered and grooves या कट्स जो हैं वो बना देते हैं, ये सेंटर लाइन को रिप्रेजेंट करेंगे। फिर एक्सकेवेशन अब स्टार्ट हो सकता है। दोबारा से सुनिए फटाफट एक्सकेवेशन के अंदर क्या क्या हुआ। एक्सकेवेशन के अंदर सबसे पहले हमने ऐसे पेग्स लगा ली थी, पेग्स लगा के ये सेंटर लाइंस बना दी। इन सेंटर लाइंस के अलोंग यहाँ ला करके मैसनरी पिलर्स बना दिए, इन पिलर्स के बीच में प्लास्टर करके कट बना दिया, जिससे कि हम ये सेंटर लाइन की डायरेक्शन जो है ऑब्जर्व कर पाएँ। फिर उसके बाद एक्सकेवेशन जो है वो हम स्टार्ट कर देंगे। अब एक्सकेवेशन की स्टार्ट करने के बाद चेक भी तो करना पड़ेगा कितना एक्सकेवेट कर दिया, तो ये बोनिंग रॉड जो होती है उसकी मदद से डिस्टेंस डिस्टेंस पे आप चेक कर सकते हैं कि कितना एक्सकेवेशन हो गया। So depth of excavation is checked by fixing a string. Depth of excavation is checked by fixing a string along the grooves. जो भी आपने पिलर्स कंस्ट्रक्ट किए थे तो इन पिलर्स को प्लिंथ लेवल तक रख रहे हैं हम वैसे तो, तो इन पिलर्स के ऐसे इस डायरेक्शन में आपने यहाँ पर स्ट्रिंग या धागा बाँध रखा था, उससे आप ये जो बॉर्निंग रॉड है इसके ऊपर लगा के, अब धागा ऐसे जा रहा होगा, ये बॉर्निंग रॉड लगा के आप चेक कर सकते हैं कि कितना एक्सकेवेशन हो गया। नाम याद रखना है आपको कि what is boring rod. Length of the boring rod should be equal to the depth of foundation trenches measured from the plinth level. Plinth level से कितना फाउंडेशन का डेप्थ होना चाहिए, इतनी इसकी डेप्थ लेंगे तो आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। विड्थ को चेक करने के लिए सेंटर लाइन को ट्रांसफर करेंगे, सेंटर लाइन को प्लम बॉब की मदद से, कि जैसे ये फाउंडेशन थी ये इसकी सेंटर लाइन, अब इस सेंटर लाइन पे प्लम बॉब लगा के नीचे तक देखेंगे, फिर नीचे वाले लेवल पे जाके वहाँ जाके विड्थ आप चेक करेंगे। वुडन स्टिक की मदद से कर सकते हैं, स्टील बार से आप चेक कर सकते हैं इसको। वुडन स्टिक और steel bar of dia six M M is taken and moved in the trench, कि उसको ट्रेंच में मूव करवा लेंगे कि हाँ इतनी विड्थ का एक्सकेवेशन करना था, कर लिया, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ऐसे वो स्टिक या बार को ऐसे मूव कराएँगे इसके अंदर। फिर उसके बाद अगर हम बात करें रेक्टेंगल्स जो आपको बनाने हैं, तो रेक्टेंगल्स को आप कैसे चेक करेंगे? Rectangles laid on ground should be checked by measuring diagonals. कोई भी अगर रेक्टेंगुलर पोर्शन है, एक्सकेवेट किया है या बीच में बचा है, कैसा भी पोर्शन है, तो ऐसे डायगनल्स के अलोंग इनकी मेजरमेंट करके चेक कर सकते हैं। When trenches are excavated to required depth, beds of foundation should be prepared in level. ये पूरा जो बेड होगा फाउंडेशन ट्रेंच का, ये पूरा फाउंडेशन ट्रेंच जो बनाया जा रहा है, इसका बेड सेम लेवल पे होना चाहिए। ऐसा नहीं है कहीं से ज़्यादा एक्सकेवेट कर दिया, कहीं से कम एक्सकेवेट कर दिया, सेम लेवल रहना चाहिए। उसके बाद इसके ऊपर कंस्ट्रक्शन शुरू होगा। फाउंडेशन के अंदर क्या क्या यूज किया जा सकता है? लाइम और सैंड, ब्रिक बैट, इनका प्रोपोर्शन यूज करेंगे। ब्रिक बैट्स या जो ओवर बर्न्ड ब्रिक्स होती हैं उनको तोड़ करके वो भी यूज की जा सकती हैं।
तो one is to two is to four के प्रोपोर्शन के अंदर हम इनको मिक्स करते हैं। प्लेन सीमेंट सैंड अगर आप यूज़ कर रहे हैं, ब्रिक बैट यूज़ कर रहे हैं, तो वन टू फोर आप इसका यूज़ कर सकते हैं। वन टू फोर के प्रोपोर्शन में फाउंडेशन में इस्तेमाल किया जा सकता है। अब अगर आप एक्सकेवेशन कर रहे थे और एक्सकेवेशन करते करते यहाँ पर पानी आ गया, वाटर आ गया इसके अंदर, या फिर और बड़ा ट्रेंच था तो उसके अंदर अगर डी वाटरिंग करनी है, उसमें से पानी निकालना है, तो कैसे कैसे कर सकते हैं। पहला पंपिंग, पंप करके आप वाटर जो है उसको बाहर निकाल देंगे। दूसरा तरीका है कि construction sumps and side drains, side में कोई सम्प बनाया, ड्रेन बनाई जिसके अंदर वो वाटर जो है यहाँ से निकलता चला जाएगा, धीरे धीरे ड्रेन आउट हो जाएगा। यहाँ एक जगह इकट्ठा हो गया या ड्रेन से बाहर निकल रहा है, वहां से पंप से हमने उसे बाहर निकाल दिया। सीमेंट की ग्राउटिंग से हम उसको बंद कर सकते हैं कि जो फर्दर आता चला जा रहा है सीमेंट का ग्राउट फिल कर देंगे उसके अंदर हम। Well point system, well point system के अंदर आप एक पाइप और राइजर पाइप जो है इनका आप इस्तेमाल करेंगे वाटर को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, पंप आउट करने के लिए। केमिकल प्रोसेसेस, कुछ ऐसे केमिकल्स जो कि सोडियम सिलिकेट, लिग्नोसल्फेट, ऐसे केमिकल्स का इस्तेमाल किया जा सकता है जो वाटर को वहां से रिमूव करे या फिर एब्जॉर्ब करे। फ्रीजिंग प्रोसेस के अंदर अगर ऐसा कुछ हो जाए, टेम्परेचर नेचुरली इतना अवेलेबल है कि वो वाटर फ्रीज हो सकता है। इलेक्ट्रो ऑस्मोसिस प्रोसेस, इसके अंदर आप इलेक्ट्रोड्स और एनोड कैथोड इनका आप इस्तेमाल करके उस पर्टिकुलर ग्राउंड से करंट पास करेंगे, वाटर इवेपोरेट हो जाए वहां से, या फिर वाटर एक जगह इकट्ठा हो जाए जिसको हम बाहर निकाल पाए, तो ये यूज कर सकते हैं। फाउंडेशन वाले कंपोनेंट के अंदर टाइप्स ऑफ फाउंडेशन कौन कौन सी होती हैं, शैलो फाउंडेशन, डीप फाउंडेशन। फिर फाउंडेशन के अंदर शैलो में भी हमने फर्दर बात कर ली थी, isolated, strap footing, soil mechanics में ये सारी टाइप्स ऑफ फाउंडेशन हम पढ़ चुके हैं। बियरिंग कैपेसिटीज क्या होता है, बियरिंग कैपेसिटी कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये फाउंडेशन इंजीनियरिंग वाला कंपोनेंट है। नेक्स्ट आते हैं कॉफर डैम क्या होता है। कॉफर डैम एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि टेम्परेरी है, हमेशा नहीं रहेगा। अगर कोई कंस्ट्रक्शन करना था आपको पानी के बीच में, लेकिन पानी को हटा करके, तो कॉफर डैम का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा आपको स्ट्रक्चर यहाँ पर दिखाई दे रहा है, आसपास पूरा पानी था। मान लीजिए यहाँ पर कोई आपको पियर बनाना है, या फिर ये कह लीजिए ब्रिज का जो पिलर है वो बनाना है आपको यहाँ पर, तो आसपास से पानी हटा करके फिर यहाँ कंस्ट्रक्शन हो जाएगा, फिर बाद में ये हटा देंगे हम यहाँ पर। तो एक ऐसा टेम्परेरी स्ट्रक्चर है, पानी को हटाने के लिए, रिमूव करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर भी आपको एक टाइप ऑफ कॉफर डैम दिखाई दे रहा है, आसपास पानी है, बीच में हमने हटा लिया है ताकि यहाँ पे हम कंस्ट्रक्शन कर पाएं। अब कॉफर डैम की रिक्वायरमेंट क्या क्या है, एक एक करके देखते हैं। ये जहां पर कंस्ट्रक्शन होगा साइट का, वहां पर बनाया जाएगा। कॉफर डैम का एडवांटेज क्या है कि लार्ज एरिया साइट का जो होगा उसको आप एनक्लोज कर सकते हैं एक रीजनेबल डेप्थ तक, अच्छी खासी डेप्थ तक आप उसको एनक्लोज कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं, it should be water tight.
Either rest on impervious soil or a bed of concrete may be laid at bottom of coffer dam. कि आप चाह रहे हैं कि ये कॉफर डैम बनाया, अब ये कॉफर डैम का बॉटम जहां पर जाके रेस्ट करेगा, ये बॉटम जहां रेस्ट करेगा, या फिर इस केस में अगर हम देखेंगे ये बॉटम जहां पर रेस्ट करेगा तो ये बॉटम या तो एक फर्म हार्ड स्ट्रेटा के ऊपर हो या फिर वहां कंक्रीट का एक बेड बना देंगे, उसके ऊपर जाकर ये कॉफर डैम रहेगा वहां पर। एब्सोल्यूट वाटर टाइटनेस नहीं चाहिए, थोड़ा बहुत पानी आएगा तो चल सकता है, लेकिन वाटर टाइट होना चाहिए। Absolute water tightness is not required, coffer dam should be cost effective. बहुत ही ज़्यादा एकदम वाटर टाइट करने की कोशिश करेंगे इनको तो फिर एक्सपेंसेस भी बहुत ज़्यादा हो जाएंगे हमारे। Water to be excluded by coffer dam can be ground water, water lying above ground level, deep या रनिंग वाटर भी हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि ग्राउंड वाटर, वाटर टेबल थोड़ी ऊपर थी, उस वाले पानी को हटाना है। ऐसा हो सकता है कोई रुका हुआ पानी था, ऐसा हो सकता है कि बहता हुआ पानी हो, रनिंग वाटर के बीच में कंस्ट्रक्शन करना है, वाटर को हटाते हुए, तो यहाँ पर कॉफर डैम का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मटेरियल्स यूज्ड, टिम्बर हो सकता है, मिट्टी हो सकती है, इनसे भी कॉफर डैम बना सकते हैं, स्टील से बना सकते हैं, कंक्रीट से बना सकते हैं। तो यहाँ पे आपको स्टील से बना हुआ दिख रहा है, यहाँ पे वुड और कॉम्बिनेशन से आपको बना हुआ यहाँ पर दिख रहा है, तो ऐसे स्ट्रक्चर बनाए जा सकते हैं। Type of construction depends upon depth, soil की कंडीशन क्या है, वाटर लेवल का फ्लक्चुएशन क्या है, प्रेशर कितना है, वाटर फ्लो कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो इस तरीके से हम यहाँ पर मटेरियल्स डिसाइड करेंगे। सो कॉफर डैम है क्या, ये आपको पता होना चाहिए। बेसिकली कॉफर डैम जो है वो एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि आप इस्तेमाल कर रहे हैं वाटर को हटाने के लिए ताकि स्ट्रक्चर बना सकें। अब इसके यूजेस क्या है, अगर आपको पाइल इंस्टॉल करनी है, पाइल ड्राइविंग ऑपरेशंस अगर आपको करने हैं, जैसे ये जो ब्रिजेस के अंदर पिलर्स होते हैं तो जो बीच में होते हैं उन्हें तो हम बोलते हैं पियर्स, और एंड्स पे होती हैं अबटमेंट्स। ब्रिज के एंड पे अबटमेंट्स होती हैं, बीच में जो भी कॉलम्स दिखते हैं आपको पियर्स जो होते हैं या पिलर जिनको बोल देते हैं हम, वो पियर्स कहलाते हैं। तो अगर ये कंस्ट्रक्ट करना है तो उसके लिए कॉफर डैम काम आएगा। ग्रिलेज फाउंडेशन या राफ्ट फाउंडेशन कहीं पर लगानी है तो उसके लिए कॉफर डैम की जरूरत पड़ेगी। To construct foundation for piers and abutments of bridges, to enclose a space और रिमूवल ऑफ संकन वेसल्स, कि जहां पर भी मान लीजिए कोई शिप थी वो कहीं पर अगर फंस गई है, सिंक हो गई है या डूब ही गई है, उसको अगर निकालना है उसमें से, मतलब ग्राउंड के अंदर से निकालना है उसको, तो कॉफर डैम उसके अराउंड बना करके वहां से पानी हटा करके जिस मलबे में या डेबरी में वो दबी हुई है उससे हम उसको निकाल सकते हैं। टाइप्स ऑफ कॉफर डैम के अंदर ऑलरेडी डिस्कस, डिस्कस कर लिया वैसे तो हमने कि किस टाइप का मटेरियल है, कितना एरिया इनक्लोज करना है, उसके अकॉर्डिंग आप types of coffer dam opt करेंगे। अब कुछ जेनरिक टर्म्स जो है या जेनरिक कॉफर डैम्स हैं इनकी बात कर लेते हैं, जिनमें पहला आता है डाइक्स। डाइक्स के अंदर पहला हो सकता है अर्थ डाइक।
मिट्टी से आपने क्या कर दिया, कवर कर दिया इसको, डैम बना दिया, ऐसे ऑल अराउंड उस एरिया को मिट्टी से कवर कर दिया जिससे साइड से पानी अब उसके बीच में ना आए। फिर हो सकता है रॉक डाइक्स। रॉक डाइक्स के अंदर अब यहाँ पर आपने रॉक्स जो हैं वो आपने यूज कर लिए, यहाँ पर रॉक्स के छोटे छोटे पार्टिकल्स यूज करके आपने ये बना दिया। जैसे इसमें आपको दिखाई दे रहा है कि इस तरीके से रॉक्स का एक आप बेड बना लेंगे जिस एरिया के बीच में कंस्ट्रक्शन होना है और बाहर पानी था उसके, तो उसमें पानी ना आए, उसको प्रिवेंट करने के लिए। तो अर्थ डाइक मिट्टी से बना हुआ, रॉक डाइक्स रॉक से आप ये पार्टिकल्स जो होते हैं इनसे आप कर सकते हैं। प्रॉब्लम क्या क्या आ सकती है इसके अंदर? अर्थ डाइक जो है इसके एडवांटेजेस ये हो जाएंगे कि अर्थ डाइक के अंदर मिट्टी ही तो यूज हो रही है, तो अच्छी बात है। आप इसको इम्परवियस करने के लिए एक शीट पाइल भी बीच में यूज कर सकते हैं, कोई मेटल भी हो सकती है, कंक्रीट की भी हो सकती है। एक ऐसी लेयर, एक ऐसी शीट पाइल, एक ऐसी शीट यूज कर लेंगे कि इसके थ्रू अब वाटर अंदर ना जा पाए, इसमें इसके थ्रू पास ना कर पाए। सिमिलरली रॉक डाइक के अंदर भी ये यूज कर सकते हैं आप। So rip rack rock, rip rap rock is provided to give protection against water. Water के अगेंस्ट ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर देगा आपका। रॉक वाली डाइक्स का सिर्फ डिसएडवांटेज ये है कि इनके थ्रू पानी ट्रेवल कर सकता है। नीचे आपको इमेजेस दे रखी हैं, ये मिट्टी से बनाया हुआ है, ये आपकी रिप रैप रॉक से बनाया हुआ है। फिर हो सकती है सैंड बैग, सैंड से भर के बैग जो है वो आपने लगा दिए, तो सैंड बैग डाइक्स जो है वो भी फॉर्म हो सकते हैं। नेक्स्ट आता है सैंड बैग वाले डाइक्स। तो इनमें बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल इमेज देख करके समझ में आ रहा है कि हाँ सैंड बैग से आपने डाइक बनाया, ये भी एक टाइप का कॉफर डैम है। तो कॉफर डैम के अंदर पहला टाइप था डाइक्स बना देना, एक ऐसी बैरियर या बाउंड्री बना देना, वो सॉइल से बना रहे हैं, रॉक से बना रहे हैं, या फिर आप सैंड के भरे हुए बैग्स जो हैं उनसे बना रहे हैं। इसमें बस वॉइड ज़्यादा आ जाते हैं, खाली जगह बीच में ज़्यादा रहती है। फिर उसके बाद नेक्स्ट आते हैं सिंगल वॉल वाले कॉफर डैम। तो अगर एरिया छोटा होता है तो एक सिंगल वॉल कॉफर डैम जो है वो हम इसके अंदर एनक्लोज कर सकते हैं। जब एरिया थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, लार्ज होगा, when area to be enclosed is large, उसके अराउंड ज़्यादा पानी आ जाएगा, उस केस में डबल वॉल वाला कॉफर डैम आप यूज़ कर सकते हैं, जैसा कि ओहियो रिवर टाइप का यूज़ किया जाता है जब रिवर के अंदर स्लो करंट्स होंगे। वुड या स्टील शीट जो है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर। नेक्स्ट आता है हमारे पास सेल्यूलर कॉफर डैम्स। ये स्टील की शीट्स के बने हुए होंगे। टॉप व्यू से देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से ये हमें ये सेल्स वाले या सेल्यूलर कॉफर डैम देखने को मिलते हैं। They are made of steel sheet piles used for under watering large areas. Diaphragm cells या सर्कुलर सेल होते हैं, उनका इस्तेमाल करते हैं। ज़्यादा मटेरियल चाहिए लेकिन ये कुछ एडवांटेजेस हैं, अच्छे से पानी को ये रोक पाते हैं। अपने सेल्यूलर शेप होने की वजह से इसके अंदर स्ट्रेस कंसंट्रेशंस नहीं होते हैं। जहां पर भी कॉर्नर्स आ जाते हैं, कॉर्नर के ऊपर स्ट्रेस एक्यूमुलेशन हो जाता है, तो इनमें ये मदद कर देते हैं। नेक्स्ट आते हैं rock filled crib coffer dam. एक आपने क्रिब या केज ले लिया एक तरीके से, यहाँ पर जैसे वुड का बना हुआ केज है, इसमें रॉक्स भर दिए आपने, तो ये केज तो इस रॉक्स को स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर रहा है और ये रॉक्स जो है ये बैरियर बन रही हैं कि इनके थ्रू पानी नहीं ट्रेवल करके जाएगा यहाँ पर। सो टिम्बर की क्रिब्स बनी हुई होती हैं। The pockets formed are filled with rock, gravel या सैंड से भर देते हैं। टिम्बर जो है उनके अंदर रफ लॉग्स यूज किए जाते हैं, एकदम फाइन वुड नहीं यूज करते ऑब्वियसली। बहुत ज़्यादा करंट आएंगे उनके अंदर ये मदद कर लेगा, no danger of over topping. फिर आते हैं कंक्रीट के कॉफर डैम। कंक्रीट से बनाएंगे अगर आप इन कॉफर डैम को, तो small concrete dams are economical on many jobs. Pre cast RCC sheets का इस्तेमाल करेंगे। डिसएडवांटेज जो है वो क्या है, टेम्परेरी कॉफर डैम अगर बनाना है तो ये कॉस्टली बनेगा, कुछ टाइम के लिए बनाना है तो काफ़ी कॉस्टली हो जाएगा कंक्रीट के स्ट्रक्चर्स का यूज़ करना। फिर उसके बाद मूवेबल कॉफर डैम्स हम मूव कर सकते हैं जिसको आप जैसे ही, तो आप यहाँ पर ये ऐसी शीट्स यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर जिनको मूव किया जा सकता है यहाँ पर। Single unit of coffer dam is use several time. इसे लिफ्ट करेंगे, फ्लोट करेंगे, दूसरी जगह ले जाएंगे, फिर यूज़ कर लेंगे। तो ये सस्पेंडेड या फिर movable coffer dam. Coffer dam के अंदर लीकेज अगर आ जाती है तो लीकेज को कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है? क्ले, ऐश, सैंड, इन सब का इस्तेमाल कर सकते हैं। मिट्टी डाल देंगे जहां से भी पानी आ रहा है उस लीकेज को प्रिवेंट करने के लिए। प्रॉपर कॉम्पैक्शन करेंगे उस कॉफर डैम का, जहां से भी पानी निकल रहा है वहां पर प्रॉपर कॉम्पैक्शन कर दिया जाएगा। लीकेज अगर सीरियस है तो आप टारपोलिन जो है वो प्रोवाइड कर देंगे। कैनवस जो होता है टारपोलिन, कैनवस को टार के अंदर कोट करके वो प्रोवाइड कर लेंगे। नेक्स्ट आते हैं कंस्ट्रक्शन ऑफ सुपर स्ट्रक्चर के ऊपर। सुपर स्ट्रक्चर का कंस्ट्रक्शन करना है तो क्या-क्या चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। दीवार बनानी है तो ब्रिक्स मोर्टार का यूज़ कर सकते हैं, स्टोन मोर्टार का यूज़ कर सकते हैं, तो ये मैसनरी मटेरियल यूज़ हो सकते हैं। तो दो मेन मटेरियल हैं आपके पास, एक है स्टोन, एक मोर्टार। अगर स्टोन मैसनरी की तरफ जा रहे हैं, ब्रिक मैसनरी की बात करेंगे तो ब्रिक हो जाएगा और उसके अंदर मोर्टार आ जाएगा। अब स्टोन्स में कौन-कौन से स्टोन्स हो सकते हैं? स्टोन के एग्जाम्पल्स की अगर हम बात करें तो स्टोन के एग्जाम्पल्स में तो बसाल्ट आ जाता है, चौक आ जाता है, ग्रेनाइट आ जाता है। बिल्डिंग मटेरियल्स में भी ये सब पढ़े थे हमने, लाइम स्टोन होता है, कंकर होता है, मार्बल है, सैंडस्टोन है। तो कौन सी क्या रॉक है, कौन सी सेडिमेंट्री, कौन सी इग्नियस, ये सब हम पहले से जानते हैं। यहाँ पे हमें BUILDING CONSTRUCTION के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है, बिल्डिंग मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से पहले पढ़ चुके हैं हम। अब कंस्ट्रक्ट करना है तो मतलब स्टोन्स को ज्वाइन करना है, स्टोन्स को ज्वाइन करना है तो स्टोन के बीच में जॉइंट बनाएंगे। अब जॉइंट अगर एंड टू एंड रख रहे हैं तो उसे बोलते हैं बट जॉइंट।
रिबेटेड जॉइंट के अंदर क्या होगा, एक तरफ ऐसे एल शेप का कट बनाया, दूसरी तरफ एल शेप का कट बनाया, उनको ज्वाइन करवा दिया, तो इसे रिबेटेड बोल देते हैं। Rebates are provided that prevents movement of stone. अब इस केस में तो ये स्टोन ऐसे डिस्प्लेस हो सकता था साइडवेज डायरेक्शन में बट जॉइंट के केस में, लेकिन इसमें डिस्प्लेसमेंट मुश्किल हो जाएगा इसका। टंग्ड एंड ग्रूव जॉइंट, एक तरफ आपने ये टंग बनाई, प्रोजेक्शन बनाया, दूसरी तरफ कट बनाया, तो एक के अंदर ये टंग बनी हुई है, दूसरे के अंदर ये ग्रूव या कट बना हुआ है, जिससे कि ये इसके अंदर फिक्स हो जाएगा, तो इसे टंग्ड एंड ग्रूव जॉइंट या इसे जॉगल जॉइंट के नाम से भी हम जानते हैं। तो ऑब्जेक्टिव में क्या पूछेगा, a joint in which groove is made on one end and tongue is made on another end, तो उस जॉइंट का नाम क्या होगा। फिर चार आपको ऑप्शन दे देगा, butt joint, lap joint, rebate joint, joggle joint. तो आपको पता होना चाहिए इसे जॉगल जॉइंट कहते हैं। रिबेटेड जॉइंट के अंदर यहाँ से एल शेप कट बनाया दोनों के ऊपर, वो प्रोवाइड कर दिया। रिबेट की लेंथ जो है वो कम से कम 70 एम एम होनी चाहिए इस रिबेट की लेंथ। नेक्स्ट आते हैं टेबल जॉइंट के ऊपर। टेबल जॉइंट के अंदर इस तरीके से यहाँ पर एक सेक्शन प्रोवाइड कर दिया, या इसमें सी सेक्शन प्रोवाइड कर दिया, इसमें इसको इंस्टॉल कर दिया। So joggle is provided in bed of stone, sea walls के अंदर या हैवी लेटरल प्रेशर जहां पर भी जिन स्ट्रक्चर में आता है उनमें ऐसे प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर आप बीच में स्टील की बार्स या डावल्स प्रोवाइड कर रहे हैं इनके जॉइंट के बीच में, तो वो डावल्ड जॉइंट जो है वो कहलाता है। अब स्टील की बार यूज करनी हो वो यूज कर सकते हैं। कोई और हार्ड मटेरियल या हार्ड स्टोन, जिस स्टोन को ज्वाइन करवा रहे हैं उनके बीच में उससे ज्यादा हार्ड कोई स्टोन यूज किया जा सकता है इनको ज्वाइन करवाने के लिए। स्टोन मैसनरी के अंदर किस किस तरीके से स्टोन्स को रखा जा सकता है। पहला आता है रबल मैसनरी। रबल मैसनरी मतलब इरेगुलर साइज के स्टोन जो है वो रखते चले गए, यूज करते गए, स्ट्रक्चर हमारा बनाते चले गए। यहाँ पर स्ट्रेंथ जो है वो डिपेंड करेगी कि मोर्टार कितना यूज किया है, स्टोन्स जो है वो किस, अ, स्ट्रेंथ के हैं। एशलार मैसनरी के अंदर आप शेप सेलेक्ट करेंगे कि अच्छी सी शेप हो, यहाँ पर रेक्टेंगुलर या स्क्वायर शेप के स्टोन्स होंगे उनको ही रखने की कोशिश करेंगे, जैसे ब्रिक वर्क के अंदर हम करते हैं। सो स्क्वायर और rectangular blocks of stones are used. Length of stone should not exceed 3 times its height. उसके बाद स्टोन मैसनरी के अंदर पहला रबल था, दूसरा एशलार था। रबल के अंदर भी coarse rubble, uncoursed, random, polygonal, flint rubble हो सकता है। एशलार मैसनरी के अंदर फाइन एशलार, रफ टूल या फिर एशलार रॉक, एशलार चैम्फर्ड या एशलार ब्लॉक जो है, ये इनके एग्जाम्पल हो सकते हैं कि कैसे कैसे आप यूज कर रहे हैं ब्रिक्स को, सॉरी स्टोन वर्क को। आप ऐसा भी कर सकते हैं सिर्फ अपीयरेंस देने के लिए, सिर्फ अपीयरेंस देने के लिए आप स्टोन वर्क ऊपर से कर सकते हैं, पीछे कुछ और हो सकता है, कोई रॉक गार्डन ही बनाना है आपको तो वो कर सकते हैं। So facing and backing of wall are constructed different classes of masonry material. Facing में क्या प्रोवाइड करना है, बैकिंग में क्या प्रोवाइड करना है। जैसे एक एग्जांपल हो गया कि पीछे का मटेरियल कुछ भी हो सकता है, ये रॉक भी हो सकता है, ये आपने ब्रिक से भी बना दिया क्या पता, लेकिन फ्रंट में इसकी अपीयरेंस देनी है, इसकी फेसिंग कैसी प्रोवाइड करनी है, तो इसकी बात करते हैं। So facing and backing of wall are constructed with different classes of masonry और मटेरियल्स।
जैसे आपने ये भी देखा होगा ना कि ऐसी दीवार जो घर के पीछे जा रही है, पीछे वाली दीवार है, तो हम घर के इंटरनल सरफेस जो भी आपका मैसन होता है ना, वो दीवार की फिनिशिंग उस साइड ज़्यादा रखेगा जो हमारे घर के अंदर आ रही है। जो आउटर वाली है उसमें इतनी नहीं रखेगा, या बैक साइड वाली जो दीवार है उसकी इतनी नहीं रखेगा। तो जहाँ पर अपीयरेंस अच्छी होती है वहाँ पर फेसिंग अच्छी कर लेंगे, दूसरी साइड वाली बाद में प्लास्टर करके या कैसे भी कवर कर सकते हैं उसको। So facing and backing of wall are constructed with different class of masonry या मटेरियल। अब डिपेंड करता है कि आपको कैसी फेसिंग चाहिए। देखिए पहली आई कंपोजिट, जिसके अंदर आपकी फ्रंट की तरफ देख रहे हैं आप, दीवार की ये फ्रंट है, ये बैक साइड है। तो इस तरफ अगर आप देख रहे हैं फेसिंग के अंदर तो एशलार मैसनरी यूज कर लेंगे, पीछे जो है रबल मतलब रैंडम साइज यूज कर लिया, बस इस तरफ दिखे अच्छा दिखे, तो वो हमने यहाँ पर एशलार मैसनरी यूज कर लिया। फिर आता है नेक्स्ट हमारे पास कि आपने एक तरफ ब्रिक यूज कर लिया, दूसरी तरफ एशलार या स्टोन वाला यूज कर लिया, जैसा आपको ये यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है, ऐसा कुछ कर सकते हैं। फिर आपने क्या किया नेक्स्ट, पूरा का पूरा ही ब्रिक यूज कर लिया स्ट्रक्चर, स्टोन के सिर्फ और सिर्फ टाइल्स यूज कर ली। जैसे कुछ घर के बाहर आपको देखने को मिलता है कि भाई स्टोन वाला लुक देना है, तो बनी दीवारें ब्रिक्स की ही हैं, बस उसके ऊपर स्टोन की टाइल्स या वो लगा दी गई। नेक्स्ट आते हैं हम, हाँ जी बिल्कुल, अपीयरेंस के लिए facing and backing of wall, इसके अंदर और फर्दर एग्जांपल्स क्या क्या हो सकते हैं। यहाँ ब्रिक यूज किया, यहाँ पर अलग टाइप की आपने ब्रिक मेसनरी यूज कर ली, यहाँ रबल स्टोन्स यूज कर सकते हैं, फ्रंट में ब्रिक यूज कर लिया आपने, या फिर यहाँ पे कंक्रीट यूज किया, सीमेंट कंक्रीट, यहाँ पर ब्रिक मेसनरी यूज कर ली, तो कंपोजिट मेसनरी है, कॉम्बिनेशन यूज कर रहे हैं। नेक्स्ट आती है कैविटी वॉल्स, जहां पर भी इंसुलेशन प्रोवाइड करना है, इंसुलेशन आपको टेम्परेचर से प्रोवाइड करना है, साउंड से प्रोवाइड करना है, हीट से प्रोवाइड करना है, कैसे भी इंसुलेशन प्रोवाइड करना है, तो उसके लिए कैविटी वॉल, कैविटी मतलब खाली जगह, तो इसके अंदर दो वॉल्स होंगी जिनके बीच में खाली जगह दे देंगे तो वो मिल करके एक कैविटी वॉल बन रही है। एक लीफ दूसरी लीफ, जैसे पत्तों वाली लीफ होती है ना वैसे बोलते हैं, एक लीफ ये दूसरी लीफ ये और बीच में खाली जगह जिसको हम किसी मटेरियल से भी फिल कर सकते हैं, खाली भी रख सकते हैं, जिससे कि ये कैविटी वॉल हमारी बन रही है। सो कैविटी वॉल दो सेपरेट वॉल्स बनाई जाती हैं, फिर इनके बीच में खाली जगह रखा जाता है जिसके कारण हीट या साउंड इस खाली जगह से ट्रेवल नहीं कर पाएगा। These two separate walls are called as leaves of cavity wall. The inner wall is called as internal leaf and outer wall is called as external leaf. Cavity wall को हॉलो वॉल भी, खोखली वॉल भी बोलते हैं। आप इसके अंदर और भी इसकी, अ, जो देख सकते हैं कैविटी वॉल्स के एग्जांपल, कैविटी वॉल्स के अंदर बीच में वूल भरी जा सकती है, कुछ ऐसा मटेरियल भरा जा सकता है जो साउंड एब्जॉर्बिंग हो, तो उसको भरते कैसे हैं, कंस्ट्रक्शन कर देंगे जब हम, तब तो दो लीव्स बना देंगे, पूरी दीवार कंस्ट्रक्ट हो गई, ऊपर तक चली गई। अब पूरी दीवार जब ऊपर तक कंस्ट्रक्ट हो गई सीलिंग तक, तो अब उसमें कैसे मटेरियल भले भरे, तो उसमें एक होल किया जाता है और होल करके हम प्रेशर से या फिर फ्लो करवा के वूल या जो इंसुलेटिंग मटेरियल है उसको उसके अंदर फ्लो करवाएंगे, जो अपने आप ही पूरे इसके अंदर फैल जाएगा, इस खाली जगह इस पूरी कैविटी में फिल हो जाएगा। पहले से जब कंस्ट्रक्शन के दौरान भी करना चाहते हैं तो तब भी आप फिल कर सकते हैं उसमें। कैविटी वॉल्स के एडवांटेज बताने की ज़रूरत ही नहीं है कि क्या-क्या चीज़ें प्रिवेंट कर सकता है। डैम्पनेस को प्रिवेंट कर देगा, साउंड को प्रिवेंट कर देगा, हीट को प्रिवेंट कर देगा, तो इनका यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट आते हैं स्कैफोल्डिंग, शोरिंग एंड अंडरपाइनिंग क्या-क्या होता है, इनको देखते हैं। स्कैफोल्डिंग, शोरिंग एंड अंडरपाइनिंग। देखिए स्कैफोल्डिंग, शोरिंग एंड अंडरपाइनिंग के अंदर हमारे ऐसे स्ट्रक्चर्स टेम्परेरीली जो बनाए जाते हैं, ऐसे स्ट्रक्चर जो टेम्परेरीली बनाए जाते हैं सपोर्ट करने के लिए कंस्ट्रक्शन को, मेंटेनेंस को, इन्हें हम बोलते हैं स्कैफोल्डिंग। ऐसे स्ट्रक्चर्स जो टेम्परेरीली बनाए जाते हैं, एक काम करते हैं, देखिए ये टॉपिक कवर कर लेते हैं, फिर उसके बाद नेक्स्ट वाला टॉपिक एक और पार्ट के अंदर कर लेंगे, तो दो पार्ट में ये पूरा सब्जेक्ट कवर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ कुछ चीज़ें हैं जो ध्यान ध्यान से समझनी होंगी, थोड़ा टाइम देना होगा हमें उसमें। तो अभी इसके अंदर पढ़ते हैं ये वाला टॉपिक, फिर उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा होगा कल सुबह के सेशन के अंदर हम कवर करेंगे। देखिए अब बात कर रहे हैं हम स्कैफोल्डिंग की। सबसे पहले किसकी बात कर रहे हैं? स्कैफोल्डिंग की बात कर रहे हैं। स्कैफोल्डिंग एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जब भी आपको 1.5 मीटर की हाइट से ऊपर अगर काम करना है तो उसके लिए ये स्ट्रक्चर्स कंस्ट्रक्ट किए जाएंगे, जिससे कि लोग यहाँ पर इनके ऊपर खड़े होकर के काम कर पाएँ। वो काम चाहे कंस्ट्रक्शन का है, मेंटेनेंस का है, कुछ भी काम है। स्कैफोल्डिंग के अंदर कुछ टर्म्स हैं और ये सारी डेफिनेशंस पता होनी चाहिए, एग्जाम में पूछी जाती हैं डेफिनेशन की टर्म्स में, स्टेट्स के एग्जाम में स्पेशली। अब अगर स्कैफोल्डिंग को आप देखेंगे, जैसे ये स्कैफोल्डिंग आपको दिख रही है, तो इनके अंदर कुछ चीज़ें आपको देखनी है। पहला आता है स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड कहलाते हैं वर्टिकल मेंबर्स फ्रेमवर्क के, जो कि ग्राउंड के ऊपर सपोर्टेड हैं या नीचे ड्रम्स। तो ये जो आपके स्टैंडर्ड्स हैं नीचे जाके डायरेक्टली ग्राउंड पे भी रखे हुए हो सकते हैं या फिर नीचे कोई ड्रम हो सकता है उसके अंदर भी रखे हुए हो सकते हैं। लेजर्स क्या होते हैं? Horizontal member parallel to the wall. ये दीवार दिख रही है आपको, इस दीवार के पैरेलल ये जो मेंबर्स चल रहे हैं ये क्या कहलाएंगे? लेजर्स कहलाएंगे। इस डायग्राम में अगर आप देखेंगे तो डायग्राम में ये, ये आपके जो inclined member, vertical member, sorry, ये वर्टिकल मेंबर्स तो स्टैंडर्ड दिखाई दे रहे हैं और ये आपको यहाँ पर दीवार के पैरेलल मतलब इनटू the plane आपको दिखेंगे, इनटू the plane ऐसे ऐसे लगे हुए ये लेजर दिखाई दे रहे हैं। ये वॉल है, वॉल के पैरेलली लेजर दिखाई दे रहे हैं।
Clear? So standards vertical member होते हैं, लेजर वो हॉरिजॉन्टल मेंबर है लेकिन वो पैरेलल टू द वॉल है। इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो ये सारे लेजर्स दिखाई दे रहे हैं आपको इस तरीके से, जो वॉल के पैरेलल ही चल रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं पुट लॉग। पुट लॉग होते हैं कि जो आप ट्रांसवर्सली पुट करते हैं। इस डायग्राम में देखिए ऐसे वाले जो भी ऐसे मेंबर्स हैं जो इनटू द प्लेन जा रहे हैं, वॉल के परपेंडिकुलर जा रहे हैं, या ये जो लेजर्स थे इन लेजर्स के परपेंडिकुलर ऐसे जा रहे हैं इनटू द प्लेन। इस डायग्राम में देखेंगे तो आपके पुट लॉग्स जो हैं वो आपको यहाँ पर ऐसे दिखाई देंगे इस तरीके से। ये जितने भी मेंबर्स दिखाई दे रहे हैं ये सारे पुट लॉग्स हैं, दीवार की तरफ, दीवार के अंदर जा रहे हैं जो। So these are transverse pieces which are placed on the ledger and are supported by wall on other side. Wall पे भी हो सकता है या फिर अगर डबल स्कैफोल्डिंग आपने यूज की है दो दो स्टैंडर्ड वाली, तो उसमें दूसरे स्टैंडर्ड तक जा सकता है कि अगर हमें चाहिए कि भाई दीवार के अंदर छेद करके नहीं सपोर्ट करना है इसको, तो वो भी कर सकते हैं। ट्रांसम्स क्या होते हैं? These are put logs but both ends are supported by ledgers. दोनों एंड ही अगर लेजर्स पे सपोर्टेड हो, एक लेजर ये वाला, दूसरा लेजर ये वाला, इनके ऊपर ये जो आपके पास है इन्हें ट्रांसम्स बोल देते हैं। तो ट्रांसम भी एक तरीके का आपका, अ, पुट लॉग ही हो गया जो कि दोनों साइड से ही सपोर्टेड है इस पे। ब्रेसेस, डायगोनल या क्रॉस मेंबर्स ब्रेसिंग जो प्रोवाइड कर रहे हैं। गार्ड रेल्स, जो लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं तो इनके लिए गार्ड रेल प्रोवाइड की जा सकती है कि वो नीचे ना गिर जाएँ वहाँ से काम करते वक्त। टो बोर्ड जो आपके पास होता है, टो बोर्ड लेजर के बिल्कुल पैरेलल ही चलता है। ये भी एक प्रोटेक्टिव मेजर के फॉर्म में कि जो भी टूल्स यूज कर रहे हैं, कोई काम यूज कर रहे हैं, वो वहाँ से ना गिर जाए, तो इनके ऊपर यहाँ पर टो बोर्ड प्रोवाइड किया जाता है। जैसे इस केस में देखिए, गार्ड रेल्स तो यहाँ पर प्रोवाइड कर दी कि कोई इंसान अगर यहाँ पर वर्क कर रहा है तो ये गार्ड रेल प्रोवाइड कर दी और यहाँ पर टो बोर्ड प्रोवाइड कर दिया जिससे कि कोई टूल्स भी नीचे ना गिरे, ये पर्सन भी यहाँ पर नीचे गिरने की टेंडेंसी ना बन जाए, वो यूज कर सकते हैं। रेकर जो होता है वो एक इंक्लाइंड सपोर्ट, यहाँ पर आपको ये एक इंक्लाइंड सपोर्ट दिखाई दे रही है, तो रेकर प्रोवाइड कर दिया, रेकिंग कर दी हमने इसकी, तो ये यूज किया जा सकता है। अलग-अलग टाइप की स्कैफोल्डिंग हो सकती है। पहली सिंगल स्कैफोल्डिंग, सिंगल स्कैफोल्डिंग के अंदर आपका ये जो पुट लॉग होगा ये दीवार के अंदर तक जाएगा। डबल स्कैफोल्डिंग के अंदर दो आपने स्टैंडर्ड्स यूज कर रखे हैं पैरेलली, जिनके ऊपर आपने ये लेजर्स रख रखे हैं या ट्रांसम्स रख रखे हैं। जैसे इस केस में आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है डबल वाली स्कैफोल्डिंग की, एक स्टैंडर्ड ये चल रहा है, दूसरा स्टैंडर्ड ये चल रहा है, इनके ऊपर ये ट्रांसम्स या फिर लेजर्स जो हैं आपने ऐसे रख रखे हैं।
नेक्स्ट आते हैं कैंटिलीवर या फिर needle scaffolding. Cantilevered needle scaffolding जहां पर हाइट बहुत ज़्यादा हो गई, अब फ्लोर बाय फ्लोर आप चलते जा रहे थे, तो इसके केस में आप यहाँ पर कैंटिलीवर्ड पोर्शन में या नीडल स्कैफोल्डिंग इसको आप बोल सकते हैं। तो नीडल या एक्सटेंडेड वाली ये आपकी स्कैफोल्डिंग हो गई। सस्पेंडेड स्कैफोल्डिंग, जैसा आपने देखा होगा बड़े-बड़े जो मॉल्स होते हैं उनकी क्लीनिंग अगर हो रही होती है, वैसे इंडिविजुअल पर्सन भी सस्पेंड होके वो कर देता है उसको, लेकिन अगर सस्पेंडेड स्कैफोल्डिंग यूज़ करेंगे, बहुत ही छोटा काम करना है अगर, थोड़ी सी जगह मूव करवा के ले जा सकते हैं, ट्रेसल स्कैफोल्डिंग का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। 5 मीटर की हाइट तक के लिए ये ट्रेसल्स का यूज़ कर सकते हैं, ट्रेसल स्कैफोल्डिंग का। क्या-क्या बातें आपको ध्यान रखनी है स्कैफोल्डिंग के लिए? पहला, बेडिंग ऑफ स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड जो होंगे ये जो रखे जाएंगे, या तो ऐसे जो ड्रम दिखाई दे रहा है आपको इस ड्रम के अंदर रखेंगे या ग्राउंड के ऊपर आप इसको रखेंगे, ब्रिक्स के ऊपर नहीं रखेंगे, लोड ज़्यादा आ जाता है, कई बार वो टूट जाएंगे, डिस्प्लेस हो सकते हैं। Heavy load should not be applied as it is a temporary structure. When the work proceeds, जैसे जैसे काम आगे बढ़ता चला जाएगा तो इनको हम आगे बढ़ाते चले जाएंगे। यहाँ पर as the work proceed the standards are suitably lengthened, length बढ़ाते जाएंगे, फ्रेश पुटलॉग्स आप आगे यूज करेंगे और प्लेटफॉर्म्स को, जो जो प्लेटफॉर्म, जैसे अभी काम यहाँ चल रहा है तो प्लेटफॉर्म यहाँ बनाया हुआ है, फिर काम यहाँ चलेगा तो प्लेटफॉर्म ऊपर ले जाएंगे, तो आगे बढ़ते चले जाएंगे। फिनिशिंग, जैसे ही स्कैफोल्डिंग हटाएंगे तो अगर आपने दीवारों में छेद कर रखे हैं, कुछ भी आपने यहाँ पर स्कैफोल्डिंग की वजह से डैमेज किया था, उसे रिपेयर अप करेंगे। स्टैंडर्ड्स की स्पेसिंग की अगर आप बात करेंगे तो स्टैंडर्ड्स की स्पेसिंग ज़्यादा से ज़्यादा 3 मीटर होनी चाहिए। इस स्टैंडर्ड से ये स्टैंडर्ड, इससे ये 3 मीटर से ज़्यादा दूर ये नहीं होने चाहिए। नेक्स्ट आते हैं शोरिंग क्या होती है। शोरिंग के अंदर अगर हम हॉरिजॉन्टल सपोर्ट यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं तो इसे बोलते हैं शोरिंग। हॉरिजॉन्टल सपोर्ट अगर ऐसे प्रोवाइड कर रहे हैं तो ये शोरिंग कहलाएगा। अलग-अलग एग्जांपल, यहाँ पे हमने ब्रेसिंग कर रखी है कि ये साइड वाली वॉल इधर ना गिर जाए, तो इसमें शोरिंग की हुई है हमने। तो शोरिंग के अंदर कहाँ पर शोरिंग की ज़रूरत पड़ती है? अगर दो बिल्डिंग्स बनी हुई थी जिसमें से एक को डिसमेंटल कर रहे हैं, इसको डिसमेंटल कर रहे हैं, तो डिसमेंटल करने का मतलब फाउंडेशन भी इसकी जाएगी। अब इसको नुकसान ना पहुंचे इसीलिए इसको सपोर्ट करना पड़ेगा, इसकी शोरिंग हम करवा देंगे पहले ही। क्रैक्स अगर डेवलप हो जाते हैं अनइक्वल सेटलमेंट ऑफ फाउंडेशन से, तो उस केस में अगर डिफेक्टिव कोई वॉल है उसको डिसमेंटल करना है, फिर से रीबिल्ड करना है, तो स्ट्रक्चर को सपोर्ट करने के लिए प्रोवाइड कर सकते हैं। लार्ज ओपनिंग्स जो हैं उनकी अगर ज़रूरत है, एक मेन दीवार थी उसके अंदर लार्ज ओपनिंग्स बनाने की ज़रूरत है, तो उसको सपोर्ट करेंगे, शोरिंग करवाएंगे, फिर उसके बाद उसको करेंगे। Walls of building showing signs of bulging out, ऐसी दीवारें जो बाहर निकल रही हैं, बल्ज कर रही हैं, इनको सपोर्ट कर सकते हैं। अगर इंक्लाइंड सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं तो रेकिंग वाली शोरिंग है, अगर सीधा ऐसे हॉरिजॉन्टल प्रोवाइड कर दिया तो फ्लाइंग वाली शोरिंग है। जैसे इस केस में ये फ्लाइंग शोरिंग प्रोवाइड कर रखी है, इधर वाले स्ट्रक्चर को प्रोटेक्ट कर रहे हैं विद रेफरेंस टू एक ऐसे शोरिंग प्रोवाइड करके, इसमें भी एक तरीके से ये फ्लाइंग शोरिंग आपने प्रोवाइड कर रखी है। फिर डेड या वर्टिकल शोर भी हो सकते हैं, वर्टिकल डायरेक्शन में आपने इसको सपोर्ट कर रखा है तो डेड शोरिंग भी हम इसको बोल देंगे।
इस तरीके से ऐसे वर्टिकल डायरेक्शन में प्रोवाइड करके ऐसे हॉरिजॉन्टल इसको सपोर्ट किया है आपने, ये डेड शोरिंग हो गई। अंडर पाइनिंग के अंदर क्या करेंगे, अगर नीचे की फाउंडेशन काफ़ी वीक हो गई है तो आप यहाँ पर इसको स्ट्रेंथन करेंगे। किसकी मदद से? पहले वाली फाउंडेशन हटाएँगे, नई फाउंडेशन आप बनाएँगे। तो अंडर पाइनिंग जो है ये जैक के थ्रू घर को मूव कर देना, आजकल ये भी खूब चलता है। So placing of new foundation below existing foundation और process of strengthening existing foundation, ये कहलाता है आपका अंडर पाइनिंग। अब बिल्डिंग फिनिशेस, डोर्स, विंडोज, ये वाला कंपोनेंट आएगा, ये कल सुबह के सेशन के अंदर पढ़ेंगे। कल सुबह अर्ली मॉर्निंग सेशन रख लेंगे आठ बजे नौ बजे, उसके अंदर हम पढ़ेंगे ये जो बचा हुआ पोर्शन है, फिर उसके बाद इसके क्वेश्चंस हम करेंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच, मिलते हैं हमारे अगले सेशन में। ये हमारा पार्ट वन था, मैं टाइटल के अंदर और थंबनेल के अंदर भी डलवा दूँगा पार्ट वन पार्ट टू, तो उसमें आप पढ़ सकते हैं। Okay, thank you so much, मिलते हैं हमारे अगले सेशन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। आप सभी को धनतेरस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ, माता लक्ष्मी की आपके ऊपर बहुत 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 कृपा हो और इस दिवाली के त्यौहार को आप बहुत अच्छे से मना पाएँ, एंजॉय कर पाएँ। आज इवनिंग के अंदर नहीं, सेशन नहीं होगा, आज इवनिंग में नहीं होगा। Okay, thank you so much, take care, bye bye.